Mahatma Gandhi and the nationalist movement. इस एक वीडियो में हम पूरी NCERT की हर एक लाइन को कवर कर रहे होंगे, प्लस आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे यहीं साइट्स में, प्लस आपको इस चैप्टर के नोट्स हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, प्लस आपको NCERT हाईलाइट्स मिलेगी जिसका भी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन चेक करना भी मत भूलिएगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको देखना होगा फंसना पक्का है वीडियो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाना चाहिए। Mahatma Gandhi and the nationalist movement, इस चैप्टर में हम मेनली बात करेंगे Mahatma Gandhi की और नेशनलिस्ट मूवमेंट्स की। जब हम बात करते हैं नेशनलिज्म की, नेशनलिस्ट मूवमेंट्स की, हमारे कॉलोनियल पीरियड की इंडिया के, तब हम बात कर रहे हैं उन मूवमेंट्स की जो इंडिया में हो रहे थे कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट। लोग हमारे इंडिया में अब यूनाइट हो रहे थे, इंडिया को फ्रीडम दिलाना चाह रहे थे। किसी भी कंट्री के नेशनलिज्म की हिस्ट्री जो है, मेकिंग ऑफ the nation की जो हिस्ट्री है, वो किसी एक इंडिविजुअल के साथ एसोसिएट कर दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल, इटली में गैरीबाल्डी, जॉर्ज वॉशिंगटन हमारे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के पीछे एसोसिएटेड है, हो ची मिन हमारे फ्री वियतनाम का जो स्ट्रगल था, वियतनाम में भी कॉलोनियल पावर्स थी, तो उनका जो स्ट्रगल था उसके पीछे सबसे पहला इंपॉर्टेंट नाम आता है हो ची मिन का, और हमारे इंडिया में Mahatma Gandhi जी का। इनको हम इंडिया में father of the nation term से भी डिनोट करते हैं। गांधी जी बहुत सारे लीडर्स थे, उनमें से एक थे, लेकिन क्लियरली गांधी जी की पॉपुलैरिटी सबसे ज़्यादा थी इन लीडर्स में। He was the most influential and the most revered, यानी कि काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्टेड भी ये हमारी सोसाइटी में थे। आज की डेट में भी हर एक इंसान गांधी जी को जानता है। चलो अब तो ये नोट में भी आ गए, लेकिन पहले के टाइम पे जब ये नोट में नहीं थे तब भी ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर लीडर थे हमारे इंडिया में। तो इनका ये जो कैरेक्टराइजेशन है, यानी कि इनको जो फादर ऑफ the nation बुलाया जा रहा है, इतनी जो इनकी पॉपुलैरिटी है, ये मिसप्लेस्ड नहीं है, ये गलत नहीं है, काफ़ी ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। इस चैप्टर में हम देखेंगे कितनी ज़्यादा मास अपील की थी गांधी जी की हमारे इंडिया में, कितना ज़्यादा एक्टिवली इनको जनता फॉलो कर रही थी। अब चाहे वॉशिंगटन हो, हो ची मिन हो या फिर गांधी जी हो, इनके जो पॉलिटिकल करियर हैं वो शेप होते हैं जिस सोसाइटी में ये लोग रह रहे हैं उसके थ्रू। कुछ कंस्ट्रेंट्स भी हो सकते होते हैं कि आप क्या कर स-, कर सकते हो, क्या करते हो, कितना जनता आपको फॉलो करेगी, किस चीज़ में आपको सपोर्ट मिलेगा, ये सारा जो चीज़ें हैं, ये पूरा इनका जो पॉलिटिकल करियर होता है वो सोसाइटी शेप करती है। तो इस चैप्टर में हम यही सब देखने वाले हैं। Even the great individuals are made by history. जितना ये लोग हिस्ट्री को बनाते हैं उतना ही हिस्ट्री भी इनको बनाती है। तो इस पूरे चैप्टर में हम देखेंगे कि गांधी जी की हिस्ट्री क्या थी, कैसे हमारी हिस्ट्री ने गांधी जी को शेप के पूरे करियर को शेप किया। इस चैप्टर में हम गांधी जी की जो एक्टिविटीज़ थी उनको एनालाइज करेंगे 1915 से 48 के बीच में। 15 में गांधी जी इंडिया आए थे, 48 में इनकी डेथ हो गई थी। तो उस टाइम पीरियड में इन्होंने इंडिया में क्या-क्या किया सब कुछ हम देखेंगे। हम देखेंगे कि कैसे इन्होंने अलग-अलग सेक्शंस के साथ, अलग-अलग लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, कैसे कुछ इन्होंने मूवमेंट्स चालू किए, स्ट्रगल्स को लीड किया, कुछ स्ट्रगल्स को इंस्पायर किया। हर एक साइड से हम बात कर रहे होंगे।
और आप हर चैप्टर की तरह देखने वाले होगे हमारे जो सोर्सेस हैं इनकी हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, इनके जो मास स्ट्रगल्स होते थे उनको देखने के लिए हमारे जो सोर्सेस हैं उनकी भी हम इस चैप्टर में बात कर रहे होंगे। सबसे पहली इमेज आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी जनता आ जाती थी गांधी जी के नाम से। ऐसी काफ़ी सारी इमेजेस इस चैप्टर में हम देखने वाले हैं। और ये एक क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल रहा है। इन क्वेश्चन का आंसर आपको फंसना पक्का है वीडियो में मिलेगा, वो आप इस चैप्टर के बाद देखना। हम स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक नंबर वन के साथ, मोहनदास करमचंद गांधी। ये वापस इंडिया पहुंचे जनवरी 1915 में, लगभग 20 साल बाद। ज़्यादातर टाइम इन्होंने बाहर का स्पेंड कहाँ पे किया? साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में ये गए थे एज अ लॉयर और वहाँ पे इंडियन कम्युनिटी के लीडर बन के ये उभर गए। चंद्र से चंद्रन देवनेशन एक हिस्टोरियन है, इन्होंने गांधी जी के बारे में बोला है कि South Africa was the making of the Mahatma. South Africa वो जगह थी जहाँ पे गांधी जी एक लीडर बने, महात्मा बने। साउथ अफ्रीका में ही गांधी जी ने पहली बार अपनी जो टेक्निक्स थी, सत्याग्रह का प्रोटेस्ट का जो तरीका था, नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट का, ये सारे टेक्निक्स को उन्होंने पहली बार लोगों के सामने इंप्लीमेंट किया। पहली बार इन्होंने रिलीजन्स के बीच में हारमोनी को प्रमोट किया। पहली बार इन्होंने अपर कास्ट इंडियंस को अलर्ट किया, वार्न किया कि अगर आप अपना जो डिस्क्रिमिनेशन है ये करते रहोगे लोअर कास्ट लोगों की तरफ और विमेन की तरफ, तो ये बिल्कुल भी सही रास्ते पे आपको लेके नहीं जाएगा। तो पहली बार ये जो लीडरशिप है गांधी जी दिखा रहे थे, अपनी लीडरशिप इंप्लीमेंट कर पा रहे थे। 1915 में गांधी जी पहुंचे वापस इंडिया। अब ये गए थे 1893 में, तब इंडिया काफ़ी अलग था। अब 1915 में काफ़ी इंडिया बदल चुका था। अब वैसे तो अभी भी हम ब्रिटिशर्स के अंडर में थे, हम एक कॉलोनी थे, लेकिन अब हम पॉलिटिकली काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुके थे। इंडियन नेशनल जो कांग्रेस है हमारे इंडिया की, ये काफ़ी ज़्यादा अपनी ब्रांचेस को स्प्रेड कर चुकी थी। ऑलमोस्ट हर इंपॉर्टेंट सिटीज़ और टाउन्स में इंडियन नेशनल कांग्रेस काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुकी थी। स्वदेशी मूवमेंट 1905 और 7 के बीच में जो हुए थे, स्वदेशी मूवमेंट ने भी कांग्रेस की जो पॉपुलैरिटी थी इसको काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया था। अब जो मिडिल क्लास सेक्शन था ये भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो रहा था, कांग्रेस के साथ जुड़ रहा था, कांग्रेस को सपोर्ट कर रहा था। इन मूवमेंट्स के थ्रू इंडिया में भी बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स इमर्ज होने लगे थे। सबसे इंपॉर्टेंट लीडर्स में बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र के, बिपिन चंद्र पाल बंगाल के, लाला लाजपत राय पंजाब के। इन तीनों को साथ में बुलाया जाता है, एक एलिट्रेशन है लाल बाल पाल। अब ये जो एलिट्रेशन है एक हमारे पॉलिटिकल सिनेरियो के यूनिफाइड नेचर को, एक ऑल इंडिया नेचर को पोर्ट्रे करता है। एक बंगाल से, एक पंजाब से, एक महाराष्ट्र से, अलग-अलग रीजन से बिलोंग करते थे। इनके नेटिव प्रोविंसेस बहुत अलग-अलग थे, लेकिन ये लोग इमर्ज हो रहे थे। तो एक ऑल इंडिया कैरेक्टर हमें आप देखने को मिल रहा था इन लीडर्स के बीच में भी। ये जो लीडर्स थे हमने बात करी, ये लीडर सपोर्ट करते थे मिलिटेंट ऑपोजिशन को कि हमें कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट काफ़ी अग्रेसिव एक्शंस लेना चाहिए, हमें उनको डायरेक्ट फाइट करना चाहिए इस चीज़ को। लेकिन कुछ लीडर्स ऐसे भी थे जिनको हम बुलाते हैं मॉडरेट्स। ये मॉडरेट्स का कहना था हमें ग्रेजुअल अप्रोच रखनी चाहिए, परसुएसिव अप्रोच रखना चाहिए, यानी कि हमें ऐसा नहीं कि एकदम इंस्टेंट एक्शंस लेना चाहिए, लड़ाई करना चाहिए, नहीं, हमें परसुएट करना चाहिए, हमें मीट्स करना चाहिए, डिस्कशंस करना चाहिए। कुछ का कहना था कि हमें नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट करना चाहिए, इस तरीके से हमें डील करना चाहिए कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट। जो मॉडरेट्स हैं इनमें आते हैं गांधी जी के पॉलिटिकल मेंटोर गोपाल कृष्ण गोखले, मोहम्मद अली जिन्ना, ये लोग। मोहम्मद अली जिन्ना और गांधी जी में काफ़ी सिमिलैरिटी थी। दोनों का ही अगर अपन ओरिजिन देखें तो गुजराती था, दोनों ने ही लंदन में अपनी ट्रेनिंग ली थी, लॉयर थे। तो ये एक सिमिलैरिटीज़ हमें देखने को इनके बीच में मिलती हैं, ये भी आप अपने आंसर में ज़रूर लिखिएगा। गोखले जी की एडवाइस में जब गांधी जी 1915 में इंडिया आए तो यहाँ पे इन्होंने सबसे पहला काम किया इंडिया को थोड़ा एक्सप्लोर करने का। एक साल इन्होंने ब्रिटिश इंडिया को 1915 का ब्रिटिश इंडिया इसको एक्सप्लोर किया, अलग-अलग जगहों पे गए, लोगों से मिले और देखा कि भाई क्या सीन चल रहा है हमारे इंडिया में। फिर एक साल बाद इन्होंने पहला अपना अपीयरेंस दिया इंडिया में, जो कि था एक बहुत इंपॉर्टेंट अपीयरेंस, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की ओपनिंग थी फरवरी 1916 में, जहां पे आए थे सारे इंपॉर्टेंट लोग, बहुत सारे लोग यहाँ पे आए हुए थे। प्रिंसेस को बुलाया गया था, फिलेंथ्रोपिस्ट यानी कि जो ह्यूमैनिटेरियंस थे, जो कि डोनेशंस वगैरह देने का काम कर रहे थे, इन लोगों को बुलाया गया था। ये यहाँ पे जो वो था वो गायब क्यों हो गया? या एक सेकंड के लिए आया था, उसको स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो भी, क्योंकि इस टॉपिक से क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट एलीट क्लास के लोगों को बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की ओपनिंग में बुलाया गया था और गांधी जी को भी यहाँ पे बुलाया गया था। कुछ लीडर्स भी यहाँ पे थे, फॉर एग्जाम्पल एनी बेसेंट जैसी इंपॉर्टेंट लीडर को भी यहाँ पे बुलाया गया था। अब इन noble man, in dignitaries, in prominent figures के सामने गांधी जी काफ़ी अननोन थे। गांधी जी को तो बुलाया गया था कि साउथ अफ्रीका में अच्छा काम करके आए तो बुला लेते हैं, इंडिया में तो इन्होंने अभी तक कुछ नहीं किया था, तो इन लोगों के सामने गांधी जी काफ़ी अननोन थे। लेकिन गांधी जी ने इन लोगों को सीधा अटैक कर दिया। अब गांधी जी ने यहाँ बी एच यू में क्या स्पीच दी उसकी हम बात करते हैं। गांधी जी ने जो एलिट सेक्शन यहाँ पे बैठा हुआ था इसको सीधा अटैक किया और बोला कि आप जो हमारे यहाँ इंडिया का लेबरिंग पुअर सेक्शन है उसके तरफ आप काफ़ी ज़्यादा लैक ऑफ कंसर्न शो करते हो, जो कि सही नहीं है। बी एच यू की ओपनिंग में गांधी जी ने बोला certainly a most gorgeous show, एक बहुत शानदार शो है, अच्छी बात है, अच्छी ओपनिंग आप कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो रिचली बेडेक्ट नोबल मैन बैठे हुए हैं, यानी कि जो सजे सवरे ऑर्नामेंट्स वगैरह पहने हुए जो नोबल क्लास बैठी हुई है उसमें, और मिलियंस ऑफ पुअर जो कि यहाँ पे इनवाइटेड नहीं है, बहुत सारे जो गरीब सेक्शन है हमारा, जो मेजॉरिटी सेक्शन है इंडिया का, जो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, इन दो क्लासेस में एक बहुत बड़ा गैप है और ये जो गैप है ये काफ़ी ज़्यादा वरीइंग है। गांधी जी ने बोला, ये जो यहाँ के नोबल मैन बैठे होते इन लोगों से बोला कि इंडिया की सेल्वेशन, इंडिया की मुक्ति, इंडिया की आज़ादी तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक आप अपनी ज्वेलरी को खुद से स्ट्रिप नहीं कर देते खुद को, और अपना जो पैसा है वो अपने कंट्री मैन पे, अपने लेबरिंग क्लास में नहीं लगाते। गांधी जी थोड़ा सिम्बॉलिकली यहाँ पे बातें करते हैं। गांधी जी लिटरली ज्वेलरी से ज्वेलरी मीन नहीं कर रहे हैं, बेसिकली वो बात करते हैं ट्रस्टीशिप की, वो बात करते हैं कि जो नोबल्स यहाँ पे बैठे हुए हैं आपको कंसर्न शो करना चाहिए लेबरिंग क्लास की तरफ, आपको वेल्थ अक्यूमुलेट करने की जगह अपनी वेल्थ, अपनी एनर्जी, अपनी पावर लगानी चाहिए अपने जो पुअर सेक्शन है इंडिया में उनकी तरफ, ताकि उन लोगों को आप सपोर्ट कर सको और उन लोगों को आप ऑपरेशन से बचा सको और इंडिया की सेल्वेशन आप इंडिया को दिला सको।
गांधी जी का कहना था अगर हम अपने पेजेंट क्लास को लूटते रहेंगे और बाकी लोगों को भी पेजेंट क्लास को लूटने देंगे, उनको ऑप्रेस करने देंगे, तो हम कभी भी सेल्फ गवर्नेंस तक नहीं पहुंच पाएंगे। फिर हमें कोई सेल्फ गवर्नमेंट की स्पिरिट है ही नहीं। गांधी जी का कहना था हमारा जो सेल्वेशन है इंडिया का, ये फार्मर के थ्रू ही पॉसिबल है। इसको लॉयर, डॉक्टर या फिर जो रिच लैंडलॉर्ड्स हैं ये लोग दिला नहीं सकते। अगर हमें इंडिया की फ्रीडम चाहिए तो हमें पेजेंट्स के थ्रू वो दिलानी पड़ेगी हम इंडिया को, क्योंकि मेजर सेक्शन हमारे इंडिया का क्या था, पेजेंट क्लास था। अब वैसे तो opening of BHU was a cause for celebration, पहली बार ऐसा हो रहा था कि एक इंडियन इनिशिएटिव था, इंडियन पैसे को हम यूज़ कर रहे थे, हमें नेशनलिज्म की फीलिंग देखने को मिल रही थी, एक Indian nationalist university open up हो रही थी। लेकिन गांधी जी ने सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेशन की टोन को यूज़ नहीं किया। गांधी जी ने चूज़ किया ये जो नोबल मैन यहाँ पे प्रेजेंट है इनको कॉन्ग्रेचुलेट करने की जगह इनको याद दिलाया जाए कि जो हज़ारों लाखों लोग यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है वो भी इतने ही इंपॉर्टेंट हैं, बल्कि वो तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज की डेट में, क्योंकि वो ही लोग इंडिया की सेलिब्रेशन हमें दिला पाएंगे। तो गांधी जी ने उन लोगों के बारे में बात करी जो कि यहाँ पे प्रेजेंट नहीं थे। गांधी जी की ये जो स्पीच है फरवरी 1916 ओपनिंग ऑफ BHU की, ये एक लेवल पे इस चीज़ को पोर्ट्रे करती है कि जो इंडियन नेशनलिज्म इस टाइम का था वो एक एलीट फिनोमिना था। जो लॉयर्स थे, डॉक्टर्स थे, लैंडलॉर्ड्स थे, ये लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, मासेस इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे। लेकिन दूसरे दूसरे लेवल पे ये गांधी जी का इंटेंट भी शो कर रही थी ये स्पीच। ये दिखा रही थी कि गांधी जी क्या चाहते हैं। गांधी जी क्या चाहते थे कि जो नेशनलिज्म है इंडिया का, इसको हम एक ऑल इंडिया फिनोमिना बनाएं, एक ऐसा फिनोमिना बनाएं जिसमें पूरा इंडिया पार्टिसिपेट करे, जो पेजेंट सेक्शन है वो भी पार्टिसिपेट करे, सिर्फ एलीट लोगों की चीज़ ये ना रहे। तो ये गांधी जी दिखाना चाहते थे और ये दिखाने का गांधी जी को मौका मिला भी। यहाँ पे एक फ्रेज लिखा हुआ है प्रिसेप्ट्स इनटू प्रैक्टिस। गांधी जी की आइडियोलॉजीज वगैरह जो, जो थी उनको प्रैक्टिस में भी ला पाए। ये आप फ्रेज याद रख लीजिएगा। मैं बता रहा हूँ, मैंने इसको बोर्ड एग्जाम में भी यूज़ किया है, फिर कॉलेज के एग्जाम में भी जब गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन आया तो सेम यही फ्रेज को मैं यूज़ करके आया था। तो इस तरीके की चीज़ आप याद कर लेंगे, अपने आंसर्स में लिखेंगे, उसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़ जाती है। गांधी जी को मौका क्या मिला? एनुअल कांग्रेस, जो कांग्रेस की जो एनुअल मीटिंग होती थी, हो रही थी लखनऊ में दिसंबर 1916 में, साल के एंड के टाइम पे। यहाँ पे एक पेजेंट आते हैं चंपारण बिहार से, जो कि बताते हैं कि कितना ज़्यादा हार्श ट्रीटमेंट हम लोगों के साथ किया जा रहा है। जो ब्रिटिश इंडिगो प्लांटर्स हैं वो हमारे हमें काफ़ी ज़्यादा ऑप्रेस करते हैं। और इसके बाद गांधी जी को मौके मिले अलग अलग स्ट्रगल्स इनिशिएट करने के। गांधी जी ने अपना 1917 का जो ज़्यादातर टाइम है वो चंपारण में ही स्पेंड किया। यहाँ पे जो पेजेंट क्लास थी इन लोगों को ये सपोर्ट कर रहे थे, इन लोगों को सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, हो क्या रहा था कि इन लोगों का लैंड कभी भी इनका छीन लिया जाता था तो उसकी सिक्योरिटी दिलाना चाहते थे। फ्रीडम नहीं होती थी इनके पास, जो कल्टीवेट करना चाहते हैं पेजेंट्स वो कल्टीवेट करने नहीं दिया जा रहा था, बल्कि फोर्स किया जा रहा था कि यही आपको उगाना होगा। तो इस इन सब चीज़ों के लिए गांधी जी स्ट्रगल कर रहे थे। फिर 1918 में गांधी जी ने दो बहुत इंपॉर्टेंट कैंपेन्स किए, दोनों ही अपने होम टाउन गुजरात में। वैसे ये जो डेट्स हैं और जो नाम वगैरह ये आपको याद करने पड़ेंगे। तो एक सीधी टाइमलाइन में हम चल रहे हैं, 15 में आए, फिर 17 में ये, 18 में दो मूवमेंट, तो ऐसे आप टाइम फ्रेम को याद करते जाइए।
क्या किया 1918 में? पहले उन्होंने एक लेबर डिस्प्यूट था अहमदाबाद का, उसमें इंटरवीन किया। इसमें क्या हो रहा था, जो टेक्सटाइल मिल वर्कर्स हैं उनके लिए बेटर वर्किंग कंडीशंस की ये डिमांड कर रहे थे। उसके बाद ये ज्वाइन किया इन्होंने पेजेंट्स को, खेड़ा के पेजेंट्स को। यहाँ पे क्या हो गया था, क्रॉप फेलियर हो गया था, हार्वेस्ट फेल, फेल कर गया था। तो इसके लिए ये मांग रहे थे कि भाई जो टैक्सेस हैं वो हम पे नहीं कर सकते, तो उसका रिमिशन चाहिए, यानी कि उसको आप इस साल के लिए माफ़ कर दीजिए। तो इस तरीके से गांधी जी किसका सपोर्ट कर रहे हैं, जो पुअर सेक्शंस थे, जो स्ट्रगलिंग सेक्शन थे, चाहे वो लेबर सेक्शन हो, जो पेजेंट सेक्शन हो, इन लोगों का। तो चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा के बाद गांधी जी एक ऐसे नेशनलिस्ट लीडर बन गए थे जो कि अब पुअर सेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा सिंपैथी रख रहा है और लोगों को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहा था। लेकिन ये जो सारे हमने स्ट्रगल्स देखे, ये लोकल लेवल के स्ट्रगल में किसी जगह पे प्रॉब्लम हो रही है तो वहाँ पे ये स्ट्रगल्स कर रहे थे। एक ऑल इंडिया नेचर का स्ट्रगल अभी तक गांधी जी ने नहीं किया था। इसका मौका गांधी जी को मिला 1919 में। अब हुआ क्या था, 1914 से 18 हमारी जो वर्ल्ड वॉर चली थी, इस टाइम पे ब्रिटिशर्स ने पूरी सेंसरशिप लगा दी थी प्रेस के ऊपर, डिटेंशन विदाउट ट्रायल, यानी कि जो पूरा लीगल फ्रेमवर्क होता है इसको पूरा बंद कर दिया गया था। ब्रिटिशर्स को कोई भी ऐसा लगता था कि ये कुछ आ, हमारे गवर्नमेंट की पावर के अगेंस्ट जा रहा है तो उसको सीधा जेल में डाल दिया करते थे। ये सब चलता रहा वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। उसके बाद भी सर सिडनी रावलेट की एक कमेटी थी, इसने डिसाइड किया कि वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद भी हम ये जो एक्शंस हैं इनको कंटिन्यू रखेंगे। बेसिकली ब्रिटिशर्स ने रॉलेट एक्ट लगा दिया था, उसमें यही सब हो रहा था कि किसी को भी जेल में उठा के डाल दिया जाता था, सिर्फ सस्पिशन है, कोई लीगल ट्रायल्स के थ्रू पता नहीं चला है, बस सस्पिशियस कोई इंसान दिखता था, कोई एक्टिविटी हो रही होती थी, सीधा उठा के जेल में डाल देते थे, सेंसरशिप थी, काफ़ी ब्रूटल एक्शंस लिए जाते थे। तो गांधी जी ने कैंपेन चालू किया इस रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट, और ये गांधी जी का पहला एक कंट्री वाइड कैंपेन था जिसमें पूरे इंडिया से इनको सपोर्ट मिला। पूरे नॉर्थ और वेस्ट इंडिया में पूरी लाइफ जो थी वो स्टैंड स्टिल में आ चुकी थी, क्योंकि बंद का कॉल था, तो लोगों ने अपनी दुकानें बंद करी, स्कूल्स वगैरह बंद हो गए और लोग अब प्रोटेस्ट में आ रहे थे। स्पेशली पंजाब के रीजन में प्रोटेस्ट काफ़ी ज़्यादा इंटेंस थे, क्योंकि वर्ल्ड वॉर के टाइम पे पंजाब रीजन ने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दिया था। बहुत सारे लोग ब्रिटिशर्स को सर्व कर रहे थे, इनके लिए फाइट कर रहे थे, और इनको क्या लग रहा था कि हम ब्रिटिशर्स की हेल्प कर रहे हैं उनके टफ टाइम में, तो जैसे ही वॉर खत्म होगी ब्रिटिशर्स हमको रिवॉर्ड देंगे, ब्रिटिशर्स हमारी तरफ काइंड रहेंगे। लेकिन ब्रिटिशर्स ने 1919 में क्या लगाया, रॉलेट एक्ट लगा दिया। तो इसके बाद ये लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्सा थे। गांधी जी जब पंजाब की तरफ जा रहे थे तो इनको भी डिटेंशन में डाल दिया गया। डिटेंशन, डिटेंशन कैंप्स में होते थे, जेल्स में होते थे। कांग्रेसमैन जो यहाँ के लोकल थे पंजाब रीजन के, इन सबको जेल में डाला जा रहा था। लेकिन ये जो पंजाब रीजन था यहाँ पे इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही थी, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एग्रेवेटेड थी जनता भी, और ब्रिटिशर्स भी एक्शन लेना चाहते थे। ये पहुंचा क्लाइमैक्स पे अमृतसर में 1919 अप्रैल में, जब एक पीसफुल गैदरिंग चल रही थी। वहाँ पे एक ब्रिटिश ब्रिगेडियर आए, उन्होंने अपनी ट्रूप्स को ऑर्डर दे दिया गया कि आप ओपन फायर कर दीजिए इस नेशनलिस्ट मीटिंग में, जो भी लोग आपको यहाँ पे दिख रहे हैं इन सबको आप मारते जाइए।
बहुत सारे लोग 400 प्लस लोगों को मार डाला गया, बहुत सारे लोगों को इंजर्ड किया गया और इसको हम बुलाते हैं जलियांवाला बाग मासेकर। ये जो रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट गांधी जी सत्याग्रह कर रहे थे, ये पहली बार ऐसा एक्ट था जिसमें कंट्री वाइड सपोर्ट इनको मिल रहा था और एक नेशनल लीडर बन चुके थे। इसको काफ़ी सपोर्ट मिला, इसकी जो सक्सेस थी उसके बाद गांधी जी को भी थोड़ा कॉन्फिडेंस आया, जिसके बाद इन्होंने चालू किया नॉन कॉपरेशन ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट। नॉन कॉपरेशन में क्या कर रहे थे, बेसिकली जितने भी लोगों से बोला जाता था कि अगर आप कॉलोनिज्म को एंड करना चाहते हो तो आप नॉन कॉपरेट करो ब्रिटिशर्स के साथ, सारे स्कूल्स वगैरह अटेंड करना बंद कर दो, कॉलेज अटेंड बंद कर दो, लॉ कोर्ट्स जाना बंद कर दो, टैक्सेस पे करना बंद कर दो। बेसिकली जितनी भी चीज़ों को आप रिनंसिएट कर सकते हो, जितने भी चीज़ों को आप छोड़ सकते हो गवर्नमेंट की, उन सारी चीज़ों को आप छोड़ दो। गांधी जी का कहना था अगर हमने नॉन कॉपरेशन एक साल भी अच्छे से चला लिया तो हमें स्वराज मिल जाएगा, हमें ब्रिटिशर्स से फ्रीडम मिल जाएगी। अब गांधी जी काफ़ी ज़्यादा क्लेवर एक लीडर थे। इन्होंने क्या किया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को खिलाफत मूवमेंट के साथ मिक्स कर दिया। खिलाफत मूवमेंट क्या था, हुआ क्या था, केमाल अतातुर्क एक टर्किश रूलर थे जिन्होंने कैलिफेट को एबॉलिश कर दिया था। कैलिफ एक इंपॉर्टेंट पोजीशन होती है मुस्लिम्स में। बेसिकली मुस्लिम्स के जो स्पिरिचुअल और रिलीजियस लीडर होते हैं वो होते हैं कैलिफ। तो इन सारे मुस्लिम्स के लिए जो कैलिफ हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कैलिफेट को एक as a symbol of pan Islamism देखा जाता है कि वर्ल्ड वाइड जितने भी मुस्लिम्स हैं इन सब के लिए, सबकी यूनिटी को पोर्ट्रेट करता है, इन सब के लिए जो कैलिफेट है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो एक खिलाफत मूवमेंट चल रहा था इस कैलिफेट को वापस से रिस्टोर करने के लिए, जिसको हमारे इंडियन मुस्लिम्स ने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे। शौकत अली और मोहम्मद अली ने इसको स्टार्ट किया था। तो इस मूवमेंट को मुस्लिम्स का सपोर्ट मिल रहा है। तो गांधी जी ने बोला अगर नॉन कॉपरेशन को खिलाफत मूवमेंट के साथ मिक्स कर दिया तो हिंदू और मुस्लिम्स एक हो सकेंगे। तो इसलिए नॉन कॉपरेशन ने शेक किए हैंड्स खिलाफत मूवमेंट के साथ, और इसके बाद हिंदू और मुस्लिम्स अब इस तरीके से हो रहा है, देखा जाता गांधी जी का कहना था कि अब सिंस हमने इसको मिक्स कर दिया है, अब हिंदू और मुस्लिम साथ में मिलकर फाइट करेंगे कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट। और काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला भी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को मिक्स्ड विद खिलाफत मूवमेंट। अब पहली बार ऐसा देखने को हमें मिल रहा था कि बहुत सारे अमाउंट में लोग इसको सपोर्ट कर रहे थे और मासेस अब एक्शन ले रही थी कॉलोनियल रूल के against. Clearly an unprecedented thing happening in colonial India. Basically आज के पहले इतना ज़्यादा बड़े स्केल पे कोई भी मूवमेंट इनिशिएट नहीं हुआ था। पहली बार ऐसा कुछ हो रहा था कि स्टूडेंट्स ने स्कूल्स और कॉलेजेस जो गवर्नमेंट थे उनमें अटेंड करना बंद कर दिया, लॉयर्स ने कोर्ट जाना बंद कर दिया, वर्किंग क्लास स्ट्राइक पे चली गई, टाउन्स और सिटीज़ में ये सब हो रहा था। ऑफिशियल फिगर्स की माने तो 396 स्ट्राइक्स थे 1921 में, जिसमें 600,000 जो वर्कर्स थे वो इन्वॉल्व थे और 7 मिलियन वर्क डेज का लॉस था। तो बेसिकली बहुत बड़े स्केल पे लोग अब स्ट्राइक्स वगैरह पे जा रहे थे। 7 मिलियन वर्क डेज का हमें लॉस देखने को मिलता है, यानी कि इन टोटल हम 7 मिलियन वर्क डेज की बात कर रहे हैं, एक दिन की बात नहीं कर रहे हैं। इन टोटल इतने सारे डेज का लॉस हुआ। तो लोग बेसिकली अब गवर्नमेंट के साथ नॉन कोऑपरेट कर रहे थे और सिर्फ टाउन्स और सिटीज़ में नहीं, कंट्री साइड में भी सीधिंग यानी कि लोग उबल रहे थे कॉलोनियल पावर के अगेंस्ट, लोग डिसकंटेंट थे। जो हिल ट्राइब्स थे नॉर्थन आंध्रा के, इन्होंने फॉरेस्ट लॉस ब्रेक करना चालू कर दिया। जो अवध के जो फार्मर्स थे ये टैक्स पे नहीं कर रहे थे। जो कुमाऊन के जो पेजेंट्स थे, ये लोग ब्रिटिशर्स के लिए लोड्स कैरी नहीं कर रहे थे, हम आपके लिए सामान वामान आप कैरी नहीं करेंगे, हम आपके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेंगे। तो हमें क्या देखने को मिला था कि सारे लोग कॉलोनियल पावर के अगेंस्ट हो रहे थे। और कई बार तो ये भी होता था कि जो लोकल लीडर्स हैं इनकी भी सुनी नहीं जाती थी कि भाई किसी कांग्रेसमैन लीडर ने बोला है कि ऐसे ऐसे हम करेंगे, या फिर इवन गांधी जी ने ऑर्डर दिया है कि ऐसे ऐसे करना है, तो ज़रूरी नहीं है उसको सुना ही जाएगा। लोग अपने हिसाब से एक्शंस ले रहे होते थे। जो पेजेंट्स और वर्कर्स थे वो अपने हिसाब से इंटरप्रेट करते थे, अपने हिसाब से नॉन कॉपरेशन को देखते थे और उसके लिए एक्ट करते थे कि हमें कॉलोनियल पावर के अगेंस्ट इस तरीके से एक्ट करना है। अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से लोग अपने एक्शंस ले रहे होते थे। तो ज़रूरी नहीं है कि जो डिक्टेट्स ऊपर से आ रहे हैं कि किसी लीडर ने ये बोल दिया तो वैसे ही होगा, लोग अपनी तरफ से अपने एक्शंस ले रहे होते थे। गांधी जी की जो बायोग्राफी है एक अमेरिकन ने भी लिखी है, लुई फिशर ने। इन्होंने काफ़ी कुछ गांधी जी के बारे में बताया। इन्होंने बोला the non cooperation became the name of an epoch in the life of India and Gandhi ji. Basically ये बोल रहे हैं कि नॉन कॉपरेशन गांधी जी की लाइफ का, इंडिया का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुका था। ये इतना नेगेटिव था कि ये पीसफुल रहे, लेकिन इतना पॉजिटिव भी था कि इफेक्टिव रहे। इट इंटेल्ड डिनायल, रिसंसिएशन और सेल्फ डिसिप्लिन, यानी कि कुछ चीज़ों को डिनाई किया जा रहा था, ब्रिटिशर्स से रिलेटेड सारी चीज़ों को रेनंसिएट किया जा रहा था, गिव अप किया जा रहा था, और सेल्फ डिसिप्लिन भी इंक्लूडेड था इसमें। और ये जो नॉन कॉपरेशन है ये सेल्फ रूल के लिए प्रिपरेशन था, सेल्फ रूल के लिए ये ट्रेनिंग थी। ये सब बोला लुई फिशर ने अपनी गांधी जी की जो बायोग्राफी लिखी उसमें। नॉन कॉपरेशन के बाद जो ब्रिटिश रूल था वो पूरा शेक कर चुका था, और 1857 का जो रिवॉल्ट हमने रेबल्स इन the राज में सुना था, उसके बाद पहली बार हुआ था कि ब्रिटिश राज इस तरीके से अब हिल रहा था। यहाँ साइड में आप इमेज देख सकते हैं, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के टाइम की इमेज है जहाँ पे फॉरेन क्लॉथ को कलेक्ट किया जा रहा है और बर्न किया जा रहा है। ये भी एक बेसिकली प्रोटेस्ट का एक तरीका था, लेकिन सिर्फ क्लॉथ को बर्न नहीं किया गया, और भी ऐसे एक्शंस लिए गए। फरवरी 1922 को हुआ क्या, एक पेजेंट के ग्रुप ने एक पुलिस स्टेशन जो कि चौरी चौरा में था वहाँ पे अटैक कर दिया। चौरी चौरा के एक हेमलेट यानी कि चौरी चौरा की एक छोटी सी बस्ती थी, उसके पुलिस स्टेशन पे अटैक कर दिया। चौरी चौरा कहाँ है? उस टाइम के यूनाइटेड प्रोविंस में। आज की डेट पे उत्तर प्रदेश और उत्तरांचल को ये पूरा फॉर्म करता है, उस टाइम पे इसको यूनाइटेड प्रोविंस बोला जाता था। यहाँ पे पहले अटैक किया गया और फिर उसको बर्न कर दिया गया। कॉन्फ्लेग्रेशन यानी कि इसमें आग लगा दी गई थी, और इस कॉन्फ्लेग्रेशन में काफ़ी सारे पुलिस कांस्टेबल्स की भी डेथ हो गई। तो गांधी जी जो कि नॉन वायलेंट को सपोर्ट करते थे, उनको ये सही नहीं लगा, और सिंस ये बहुत वायलेंट था, गांधी जी ने अपना पूरा जो मूवमेंट था नॉन कॉपरेशन का उसको कॉल ऑफ कर दिया। गांधी जी का कहना था कि आपको कोई कितना भी प्रोवोक करे, आपका ये जो मर्डर का जो सीन है इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। आपने किसका मर्डर किया है? उन लोगों का जो आपके सामने मॉब के सामने डिफेंसलेस थे, जो मॉब की मर्सी पे डिपेंडेंट थे, आप लोग, आपने उन लोगों का मर्डर कर दिया। वो लोग आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाए थे, लेकिन आपने उनको मार डाला। तो गांधी जी नॉन वायलेंट को सपोर्ट करते थे, इसलिए उन्होंने इस मूवमेंट को कॉल ऑफ करना पड़ा। गांधी जी का जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था इसमें बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। Thousands of Indians were put in jail. Gandhi ji खुद को जेल में डाला गया था मार्च 1922 में।
और इन पे चार्ज लगाए गए थे सेडिशन के कि बेसिकली जनता को गवर्नमेंट के अगेंस्ट ये भड़का रहे थे। जिस जज ने गांधी जी का ट्रायल लिया और जो गांधी जी को सेंटेंस सुना रहे थे, जो बेसिकली जो अपनी पनिशमेंट जब उस जज सुना रहे थे, तो इन जज ने गांधी जी के लिए एक स्पीच भी बोली जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। जज कौन थे? सी एन ब्रूमफील्ड। इन्होंने अपना सेंटेंस सुनाते हुए बोला कि इस चीज़ को मैं इग्नोर नहीं कर सकता कि आप कितने अलग हैं। मैंने बहुत सारे लोगों का ट्रायल लिया है, बहुत सारे लोगों का मैं ट्रायल्स लूँगा, लेकिन आप एक अलग ही कैटेगरी के हैं, आप एक अलग ही इंडिविजुअल हैं। इस चीज़ को इग्नोर नहीं किया जा सकता कि आप बहुत सारे लोगों के लिए, मिलियंस ऑफ पीपल के लिए आप एक ग्रेट पैट्रियट और एक ग्रेट लीडर हैं। और इवन वो लोग जो पॉलिटिकली आपकी आइडियोलॉजी से डिफर करते हैं, वो लोग भी जानते हैं कि आप एक हाई आइडियल्स वाले मैन हैं, आप एक सेंटली लाइफ जीने वाले मैन हैं। तो गांधी जी ने वायलेट किए थे लॉज को, तो बेंच जो बैठी हुई थी जजेस की बेंच, उनको उनको पनिशमेंट तो देना ही पड़ेगा। तो सिक्स ईयर इम्प्रिजनमेंट थी इनकी क्राइम के लिए। लेकिन ब्रूमफील्ड जो कि जज थे, उन्होंने बोला कि अगर फ्यूचर में ऐसा कुछ होता है कि गवर्नमेंट के लिए पॉसिबल होता है कि वो आपकी जो सिक्स ईयर इम्प्रिजनमेंट है उसको कम कर सके और कम करे, तो इस मेरे से ज़्यादा खुश और कोई नहीं होगा। मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊँगा अगर आपकी सज़ा कम होती है तो। तो 1922 में हमें क्या देखने को मिलता है, गांधी जी ने जो अपनी बीएचयू में स्पीच दी थी, जो नेशनलिज्म को ट्रांसफॉर्म करने की बात करी थी, वो उन्होंने कर भी दिया। तो 1916 की स्पीच 1922 की रियलिटी बन चुकी थी गांधी जी की। अब सिर्फ प्रोफेशनल्स और इंटेलेक्चुअल्स पार्ट नहीं ले रहे थे नेशनलिज्म में, बल्कि हज़ारों लोग पेजेंट्स थे, वर्कर क्लास, आर्टिजन क्लास, ये लोग भी अब नेशनलिज्म में पार्ट ले रही थी, ये लोग भी मूवमेंट्स में उतर रही थी। Gandhi ji was venerated, Gandhi ji को काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्टफुली देखा जाता था। अब महात्मा भी बुलाया जाने लगा था। अब क्या रीज़न थे कि गांधी ज़्यादा की इतनी मास अपील बढ़ रही थी? एक रीज़न ये भी था कि गांधी जी इन ऑर्डिनरी सिटीजन की तरह ड्रेसअप होते थे। गांधी जी इन लोगों के जैसे जीते थे, इन लोगों की भाषा बोल रहे होते थे। जो बाकी जो लीडर्स हैं ना, वो सुपीरियर्स जैसे लगते हैं, लेकिन गांधी जी इन कॉमन फोक की तरह लगते हैं, इन कॉमन फोक की प्रॉब्लम्स के साथ एम्पथाइज करते हैं, इन लोगों की प्रॉब्लम्स को समझते हैं और इन लोगों की प्रॉब्लम्स के साथ आइडेंटिफाई करते हैं खुद को, इन लोगों के साथ खुद को आइडेंटिफाई करते हैं। गांधी जी का जो ड्रेसिंग सेंस था ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था। जहां बाकी जो लीडर्स वगैरह थे हमारे, वो वेस्टर्न सूट वगैरह पहना करते थे या फिर बंद गला पहना करते थे, जो कि सुपीरियर एलिट क्लास की ड्रेसिंग है। लेकिन गांधी जी क्या करते थे? गांधी जी लॉइन क्लॉथ, ये टर्म याद ना आए तो धोती लिख के आ जाना, सिंपल धोती पहनते थे और इन लोगों की तरह ड्रेसअप करते थे, इन लोगों के साथ रहते थे, चरखा चलाते थे रोज़। चरखा चलाना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक सिम्बॉलिक चीज़ है। अब बेसिकली गांधी जी खुद चरखा चला रहे हैं, बाकी नेशनलिस्ट को भी बोल रहे हैं कि आप चरखा चलाइए। क्यों? क्योंकि जो स्पिनिंग है अब ये एक लेबर वर्क है, लेकिन उस टाइम पे क्या चल रहा होता था, ट्रेडिशनल कास्ट सिस्टम चलता था, जहाँ पे मेंटल लेबर और मैनुअल लेबर करने वालों के लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखा जाता था कि जो मेंटल लेबर करने वाले इंटेलेक्चुअल्स हैं वो लेबर, फिजिकल लेबर नहीं करते थे और जो फिजिकल लेबर करने वाले लोग हैं उनको लुक डाउन किया जाता था। लेकिन गांधी जी फिजिकल लेबर को, मैनुअल लेबर को भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते थे। गांधी जी बोलते थे कि हमें लेबर का काम खुद करना चाहिए, इसको डेरोगेटरी तरीके से नहीं देखना चाहिए। तो ये जो हमारे यहाँ के नॉर्म्स बन रहे थे, हमारे जो स्टीरियोटाइप्स वगैरह बन रहे थे, उनको भी गांधी जी ब्रेक कर रहे थे। एक शाहिद अमीन नाम के एक हिस्टोरियन है, उन्होंने एक स्टडी करी, बेसिकली ये फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे थे कि ईस्टर्न उत्तर प्रदेश के जो पेजेंट्स हैं वो गांधी जी को किस तरीके से देख रहे थे। तो ये रिपोर्ट्स, र्यूमर्स और लोकल प्रेस के थ्रू हमें पता चलता है, जो लोकल प्रेस में रिपोर्ट्स और र्यूमर्स वगैरह आ रहे थे उनके थ्रू हमें पता चलता है। 1921 फरवरी में गांधी जी जहाँ पे भी स्पीच देने जा रहे थे, जहाँ पे भी जा रहे थे, वहाँ पे अडोरिंग क्राउड्स, क्राउड्स काफ़ी ज़्यादा उनको प्यार कर रहा था, प्यार दिखा रहा था। इसी का एक एग्जाम्पल हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। गोरखपुर का एक हिंदी न्यूज़पेपर है जिसमें गांधी जी की स्पीच के टाइम पे क्या माहौल होता था उसके बारे में बात की जा रही है। गांधी जी ने भटनी में एक जनता को एड्रेस किया, स्पीच वगैरह दिया और उसके बाद ट्रेन पकड़ी गोरखपुर जाने के लिए। अब भटनी से गोरखपुर जाने के रास्ते में बहुत सारे स्टेशन आ रहे थे, वहाँ पे जनता जमा हो रही थी गांधी जी को देखने के लिए। और थोड़ी बहुत जनता नहीं, पंद्रह बीस हज़ार से ज़्यादा की जनता, बिना व्हाट्सएप, बिना इंस्टा, बिना फेसबुक के पंद्रह बीस हज़ार की जनता बहुत बड़ी होती है। नुनखा, देवरिया, गौरी बाजार, चौरी चौरा, कुशमी, ये सारे स्टेशन हैं जहाँ पे पंद्रह बीस हज़ार, दस हज़ार की जनता इकट्ठा हो रही थी गांधी जी को देखने के लिए। कुशमी में गांधी जी ने देखा तो बहुत खुश हुए क्योंकि कुशमी एक जंगल के बीच का एक स्टेशन है जहाँ पे दस हज़ार से ज़्यादा ही लोग गांधी जी को देखने के लिए खड़े हुए थे। कई लोग तो गांधी जी को देख के खुशी के मारे रोने भी लग जाते थे। लोग गांधी जी को कुछ ना कुछ भेंट, कुछ गिफ्ट देना चाहते थे। देवरिया में ऐसा हुआ, लोग गांधी जी को कुछ देना चाहते थे, गांधी जी ने बोला यहाँ पे नहीं, गोरखपुर में आना, वहाँ पे देना। चौरी चौरा में एक मारवाड़ी एक जेंटलमैन थे, उन्होंने कुछ ना कुछ पकड़ा दिया होगा गांधी जी के हाथ में, फिर तो पूरी जनता लग गई कि हम भी देना चाहते हैं, हम भी देना चाहते हैं। एक चादर फैलाया गया और उसमें लोगों ने सिक्के और नोट्स पूरे डालना चालू कर दिए कि गांधी जी को सपोर्ट के लिए लोग पैसे तक देने को तैयार थे, गिफ्ट दे रहे थे, पैसे दे रहे थे। तो ये सब सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है गांधी जी के टाइम का। गोरखपुर स्टेशन के बाहर गांधी जी एक बड़ी सी ऊंची सी गाड़ी में खड़े हो गए और लोग बस गांधी जी के दर्शन कर रहे थे, गांधी जी को देखने के लिए आ रहे थे। कई मिनट तक गांधी जी यहाँ पे खड़े रहे और लोगों को दर्शन दे रहे थे। तो इससे हमें पता चलता है कितनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी इस इंसान ने कलेक्ट कर ली थी और कितना ज़्यादा जनता इनसे प्यार कर रही थी, कितना ज़्यादा जनता इनको सपोर्ट कर रही थी। गांधी जी जहाँ पर भी जाते थे उनकी मिरेकुलस पावर से रिलेटेड रूमर्स वहाँ पे फैलने लगते थे। ये साइड में बॉक्स में दिया हुआ है। कोई बोलता था कि मेरा जो पेन है वो डिवाइड हो गया दो पीसेस में। एक ने बोला कि जब तक मेरी जो क्रॉप है वो वीट से कन्वर्ट नहीं हो जाएगी सेसमम में, यानी कि तिल में कन्वर्ट नहीं हो जाएगी, तब तक मैं नहीं मानूंगा कि गांधी जी में कुछ मिरेकुलस पावर है। और अगले दिन वो देखते हैं कि वहाँ पे ये एक्चुअल में हो गया, वीट की क्रॉप लगाई थी लेकिन वो सेसमम में कन्वर्ट हो गई। तो इस तरीके के र्यूमर्स सोसाइटी में स्प्रेड हो रहे थे। अगर आपको और ऐसे र्यूमर्स पढ़ना है तो ये साइड के जो बॉक्सेस हैं वो आप पढ़ सकते हैं। बेसिकली जनता जो थी हमारे इंडिया की, अब वो गांधी जी को भगवान की तरह देखने लग रही थी। जनता मानती थी कि किंग ने इनको भेजा है, हमारी जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी कॉजेस हैं हमारे सफरिंग के, उनको ख़त्म करने के लिए। जनता ये बोलने लग गई थी कि गांधी जी के पास पावर है किसी भी जो ऑफिशियल है लोकल लेवल पे हमारे, उनको ओवर रूल करने की। इन ब्रिटिश ऑफिशियल्स की गांधी जी के सामने नहीं चलेगी। Gandhi ji even English monarch जो वहाँ यूके में बैठा हुआ है, उससे भी ज़्यादा पावरफुल है। तो बेसिकली गांधी जी की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इन लोगों के दिमाग में बन रही थी और गांधी जी को एज होली फिगर लोग देखने लग रहे थे। इन लोग बोलते थे कि कॉलोनियल जो रूलर्स हैं हमारे यहाँ के, जैसे ही गांधी जी आएंगे उनको देख के, गांधी जी को देख के ये लोग डिस्ट्रिक्ट छोड़ के भाग जाएंगे। ऐसी भी स्टोरीज बन रही थी सोसाइटी में कि गांधी जी के अगेंस्ट कोई जाएगा, गांधी जी को कोई क्रिटिसाइज करेगा तो उसको कुछ ना कुछ बैड कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, उसके साथ कुछ ना कुछ बुरा हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है कि जो लोग गांधी जी को क्रिटिसाइज कर रहे थे उनके बारे में बताया जाता है, ऐसे र्यूमर्स फैल रहे थे कि उनके हाउसेस वर फॉलिंग अपार्ट या फिर देयर क्रॉप्स वर फेलिंग, ऐसी मिस हैपनिंग्स उन लोगों के साथ होने लग रही थी। तो गांधी जी को कैसे बोला जा रहा है कि मिरेकुलस ह्यूमन बीइंग गांधी जी हैं। इनको कहीं गांधी बाबा बुलाया जा रहा है, कहीं महाराज, कहीं महात्मा। गांधी जी को जो हमारे इंडियन पेजेंट्स हैं अब वो एज सेवियर देखने आए हैं, एज सेवियर जो हमारे को रेस्क्यू करने आए हैं, जो हमें हाई टैक्सेस से, ऑफिशियल्स के ऑपरेशन से बचाएगा, एक ऐसा सेवियर जो हमारी डिग्निटी को रिस्टोर करेगा, हमारे को ऑटोनॉमी जो है वो वापस से दिलाएगा। तो गांधी जी इन पुअर सेक्शंस के बीच में एक हीरो बन गए थे, स्पेशली जो पेजेंट सेक्शन थे उनके बीच में। और गांधी जी को लाइफस्टाइल थी, उसका भी काफ़ी गांधी जी को सपोर्ट मिला। इनकी एसेटिक लाइफस्टाइल थी, एक सिंपलिस्टिक लाइफस्टाइल, एक डिसिप्लिन लाइफ गांधी जी जी रहे थे, तो ये भी काफ़ी उनको हेल्प करता था अपनी अपील को बढ़ाने में। श्रूड यूज ऑफ सिंबल्स, यानी कि काफ़ी clever symbolism Gandhi ji use करते थे, चाहे वो उनका चरखा हो गया, चाहे वो उनकी धोती हो गई, ये सारी चीज़ों के कारण ये काफ़ी ज़्यादा लिंक कर पाते थे खुद को इन पेजेंट्स लोगों के साथ। तो गांधी जी बाय कास्ट तो एक मर्चेंट फैमिली को बिलोंग करते थे, बाय प्रोफेशन एक लॉयर थे, सबसे नीचे कास्ट को बिलोंग नहीं करते थे, कंपैरेटिवली इन पेजेंट से, लेबरिंग क्लास से ऊपर थे, लेकिन फिर भी ये रेजोनेट कर रहे थे इन लोअर क्लास वाले लोगों के साथ, क्योंकि सिंबॉलिज्म हो गया इनका, इनकी लाइफस्टाइल हो गई, प्लस ये मैनुअल लेबर खुद से करना प्रेफर कर रहे होते थे। तो ये सारी चीज़ें थी जिसके कारण ये जनता गांधी जी के साथ खुद को काफ़ी ज़्यादा लिंक कर पा रही थी। गांधी जी इनको का-, इनके साथ काफ़ी ज़्यादा एम्पैथाइज कर पाते थे, इन लोगों को समझते भी थे। वहीं दूसरी तरफ हमें देखने को मिलता है जो बाकी लीडर्स थे, पॉलिटिशियंस थे, बहुत सारे उनमें से इन लोगों को लुक डाउन कर रहे होते थे, और दूसरी तरफ गांधी जी ना सिर्फ इन लोगों की तरह दिख रहे होते थे बल्कि इन लोगों को समझते थे, इन लोगों की लाइफ्स के साथ रिलेट करते थे, इनके साथ रेजोनेट कर पाते थे। गांधी जी की जो मास अपील थी इंडियन सोसाइटी में वो क्लियरली अनप्रेसिडेंटेड थी। इसके पहले इतनी ज़्यादा मास अपील, इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी किसी और लीडर ने कभी भी गेन नहीं करी थी। लेकिन सिर्फ एक चीज़ ये नहीं थी कि गांधी जी इतने ज़्यादा पॉपुलर थे इसलिए उनकी सक्सेस थी, दूसरी चीज़ ये भी थी कि काफ़ी केयरफुली उन्होंने अपने एक्शंस लिए थे, काफ़ी केयरफुली उन्होंने क्लेवरली सारे ऑर्गेनाइज अपने स्टेप्स को किया था। हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो एक्शंस वो ले रहे थे वो बहुत समझदारी से ले रहे थे।
कांग्रेस अब काफ़ी ज़्यादा अपनी ब्रांचेस को स्प्रेड कर रहा था। कांग्रेस ने कई जगहों पे अपने ब्रांचेस स्प्रेड कर दिए थे। प्रजामंडल सेटअप किए जा रहे थे। प्रजामंडल्स बेसिकली ऑर्गेनाइजेशंस बनाए जा रहे थे जिनका काम था प्रिंसली स्टेट्स में नेशनलिस्ट क्रीड, यानी कि पेट्रियाटिज्म की फीलिंग को, नेशनलिज्म की फीलिंग को प्रमोट करना था। गांधी जी का कहना था जो हम नेशनलिस्ट मैसेजेस कन्वे करेंगे, कम्युनिकेशन करेंगे, वो हमें अपनी मदर टंग में करना चाहिए, इंग्लिश में नहीं। इंग्लिश तो उन कॉलोनियल रूलर्स की लैंग्वेज है, मदर टंग का यूज़ किया जाए। कांग्रेस ने जो अपने प्रोविंशियल कमिटीज बनाए वो ब्रिटिशर्स की बॉर्डर के हिसाब से नहीं बनाए। ब्रिटिशर्स ने अपनी बाउंड्रीज कैसे सेटअप की थी, ये हमारा इंडिया है, तो उनको जहाँ जहाँ जिस तरीके से सेटलमेंट लगाना था उस हिसाब से ब्रिटिशर्स ने अपने प्रोविंसेस बनाए थे। कांग्रेस ने इसको नहीं माना। कांग्रेस ने यहाँ पे क्या किया, लिंग्विस्टिक डिविजन्स देखे और उस हिसाब से अपनी, अ, कमिटी सेटअप करी। तो इन सारे, सारे मेथड का यूज़ करके अब जो हमारे नेशनलिज्म था वो पूरे इंडिया में फायर एंड वाइड पहुंचाया जा रहा था। पहले जो सेक्शंस टच नहीं किए जा रहे थे उधर तक भी नेशनलिज्म की फीलिंग को प्रमोट किया जा पा रहा था। इस टाइम तक कांग्रेस के सपोर्टर्स में काफ़ी प्रॉस्परस बिजनेसमैन भी इंक्लूड हो चुके थे, इंडस्ट्रियलिस्ट इंक्लूड हो चुके थे। ये जो इंडिया के एंटरप्रेन्योर्स थे ये समझ रहे थे इस बात को कि जब ब्रिटिशर्स यहाँ से जाएंगे, इंडिया फ्री होगा, तो ये जो ब्रिटिश कॉम्पिटिटर्स हैं, जो ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इनको इंडिया में ट्रेड करने में फ़ायदा नहीं मिलेगा, बल्कि अब वो हमारे हाथों में आ जाएगा, इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को फ़ायदा मिलने लगेगा। तो इसलिए भी ये लोग हमारी जो कांग्रेस है उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे। जी डी बिरला ने नेशनल मूवमेंट्स को काफ़ी ओपनली सपोर्ट किया। काफ़ी सारे इंडस्ट्रियलिस्ट ऐसे थे जो कि टेसिटली यानी कि ओपनली एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा बैकग्राउंड में सपोर्ट दे रहे थे इन नेशनलिस्ट मूवमेंट्स को। तो अब हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमारे नेशनलिज्म में पुअर पेजेंट्स भी जुड़ चुके हैं और रिच इंडस्ट्रियलिस्ट भी जुड़ चुके हैं। हालांकि इन दोनों के इन मूवमेंट्स को ज्वाइन करने के रीज़न अलग-अलग थे। जो पेजेंट्स वगैरह थे वो सफ़र कर रहे थे, उससे फ्रीडम चाहते थे, इंडस्ट्रियलिस्ट फ्यूचर के प्रॉफिट्स को देख रहे थे इसलिए ज्वाइन कर रहे थे। लेकिन नेशनलिस्ट अब काफ़ी ज़्यादा एक नेशनल नेशनलिज्म हमारा एक नेशनल फिनोमेना बन चुका था, जैसे कि गांधी जी ने बोला था। अब एक चीज़ है कि जो गांधीयन नेशनलिज्म हमारे इंडिया में फैल रहा है, इसमें गांधी जी का खुद का रोल बहुत बड़ा है, लेकिन इनके खुद के रोल के अलावा जो इनके सपोर्टर्स थे उनका भी बा-, काफ़ी बड़ा एक रोल था। 1917 से 1922 की अगर अपन बात करें तो गांधी जी के फॉलोअर्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट लोग भी आ गए थे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट लोग गांधी जी के साथ खुद को एसोसिएट कर रहे थे, चाहे वो महादेव देसाई हो, वल्लभ भाई पटेल हो, जे बी कृपलानी हो, सुभाष चंद्र बोस, अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, सरे-, सरोजिनी नायडू, गोविंद बल्लभ पंत, सी राजगोपालचारी, ऐसे इंपॉर्टेंट लोग खुद को गांधी जी के साथ एसोसिएट कर रहे थे और ये लोग ने काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया हमारे इंडिया में नेशनलिज्म को। गांधी जी की पॉपुलैरिटी के पीछे उनके जो सपोर्टर्स थे वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिगर्स बन रहे थे। ये इतने सारे लोग अलग-अलग रीजन से अलग-अलग रिलीजन्स को बिलोंग करते थे और ये लोग बहुत सारे लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहे थे अब नेशनलिज्म का पार्ट बनने में, कांग्रेस ज्वाइन करने में, और ये खुद भी कांग्रेस के लिए काफ़ी काम कर रहे थे। फिर पहले हमने बात करी थी गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया था। गांधी जी अरेस्ट से छूटे फरवरी 1924 में। और अब इन्होंने बाहर निकल के मेन अपना फोकस किया होम स्पन खादी को प्रमोट करने में और अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करवाने में। Gandhi ji was as much a social reformer as he was a politician. ये क्वेश्चन कई बार आ जाता है। हम अभी भी देख रहे हैं, आगे भी हम इसी पॉइंट को देखेंगे कि सोशल रिफॉर्मर के तरह भी गांधी जी ने काफी काम किया। गांधी जी का कहना था अगर हमें फ्रीडम का वर्दी बनना है तो जो सोशल इवेंट्स हैं हमारे यहाँ के, चाहे चाइल्ड मैरिज हो या अनटचेबिलिटी हो, इसको हमें खत्म करना पड़ेगा। प्लस हमें एक दूसरे के फेथ की तरफ टॉलरेंस को प्रमोट करना पड़ेगा। इसलिए हिंदू मुस्लिम जो हार्मनी है उसको भी गांधी जी ने प्रमोट करने में काफ़ी रोल प्ले किया। इसके अलावा गांधी जी का कहना था इकोनॉमिक साइड में हमें सेल्फ रिलायंट बनना पड़ेगा, इसलिए वो खादी को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट करते थे। इनका कहना था जो मिल मेड, जो इम्पोर्टेड क्लॉथ आ रहे हैं उनको आप बॉयकॉट करिए और खुद से खादी बनाइए। तो ये सारे गांधी जी के सोशलिस्ट वर्क हो गए। अब अपन बात करते हैं सॉल्ट सत्याग्रह की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है। 22 में जब नॉन कॉपरेशन एंड हुआ उसके बाद से गांधी जी ने अपना मेन फोकस किया सोशल रिफॉर्म एक्टिविटीज़ करने में। फिर 1928 में गांधी जी ने वापस से एंट्री ली पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में। ये वो टाइम था जब साइमन कमीशन के अगेंस्ट एक्टिविटीज़ इंडिया में चल रही थी। साइमन कमीशन 1928 में इंडिया पहुंचा था, जिसमें इसका काम था कंडीशंस क्या है कॉलोनी की वो देखना, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स वगैरह सजेस्ट करना। लेकिन इसकी दिक्कत क्या थी, इसमें इंडियंस को रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला था। ये ऑल वाइट कमीशन थी, सारे इसमें ब्रिटिशर्स ही थे, तो इसको इंडिया में काफ़ी ज़्यादा अपोज किया जा रहा था। गांधी जी ने इन अपोजिंग कैंपेन्स को ज्वाइन नहीं किया, लेकिन गांधी जी ने इनको अपनी ब्लेसिंग्स दी। सिमिलरली इसी टाइम पे एक पेजेंट सत्याग्रह चल रहा था बारडोली में, उसको भी गांधी जी ने सिर्फ अपनी ब्लेसिंग्स दे दी। फिर दिसंबर 1929 में कांग्रेस का एनुअल सेशन चल रहा था लाहौर में। ये डेट आप याद रखिएगा, जगह आप याद रखिएगा, यहाँ पे दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई। सबसे पहले तो जवाहरलाल नेहरू को अब कांग्रेस का नया प्रेसिडेंट बनाया गया। इसके पहले मोतीलाल नेहरू प्रेसिडेंट थे। तो यहाँ पे अब जो बैटॉन था वो पास हुआ यंगर जनरेशन के हाथों में और प्रोक्लेमेशन किया गया, ऑफिशियल डिक्लेरेशन किया गया कि अब हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, अब हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, अब हमें रिप्रेजेंटेट-, रिप्रेजेंटेशन नहीं चाहिए, अब हमें पूर्ण स्वराज यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए इंडिया में। तो अब वापस से जो पॉलिटिक्स था इंडिया में वो पेसअप कर रहा था। 26 जनवरी 1930 को इंडिया में इंडिपेंडेंस डे मनाया गया। क्या किया गया? नेशनल फ्लैग को हॉइस्ट किया गया अलग-अलग जगहों पर, वहाँ पे पेट्रियाटिक सॉन्ग्स वगैरह गाए गए और गांधी जी ने काफ़ी क्लियरली इंस्ट्रक्शंस दिए कि इस सेलिब्रेशन में हमें कैसे और क्या करना चाहिए। इन्होंने बोला कि किसी भी विलेज में या फिर इवन पूरे सिटी में अगर हम इंडिपेंडेंस डे का डिक्लेरेशन सेलिब्रेट कर रहे हैं तो वहाँ पे बहुत अच्छा होगा जितने भी मीटिंग्स हैं वो सारे एक ही टाइम पे किए जाएँ। इसके बाद इन्होंने बताया कि ये जो हम अनाउंसमेंट करेंगे ना टाइम वगैरह का, ये हमें ट्रेडिशनल वे में करना चाहिए। कैसे करना चाहिए? ड्रम्स बजाकर।
सेलिब्रेशन जो होगा उसको स्टार्ट करना चाहिए फ्लैग हॉइस्ट करने के साथ, और उसके बाद जो रेस्ट ऑफ the day है हमें कुछ प्रोडक्टिव करते हुए, कुछ कंस्ट्रक्टिव काम करते हुए स्पेंड करना चाहिए, चाहे वो स्पिनिंग हो, चाहे वो अनटचेबल्स को सर्व करना हो, चाहे वो हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में रियूनियन करवाना हो, या प्रोहिबिशन वर्क। प्रोहिबिशन वर्क के बारे में कुछ यहाँ पे क्लियरली मेंशन तो नहीं है, बट मे बी अल्कोहल का कंजम्पशन और प्रोडक्शन बैन करवाना, या फिर जो ब्रिटिश गुड्स है उनको बैन करना, इस तरीके का कुछ प्रोडक्टिव हमें करना चाहिए। और ये सारी चीज़ें अगर हम साथ में कर सकें तो सब कुछ करना चाहिए, और ये चीज़ करना इम्पॉसिबल नहीं है। तो गांधी जी ने इसके क्लियर इंस्ट्रक्शंस दिए। जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे इस चीज़ के, उनको बोला गया कि आपको प्लेज लेना है किस चीज़ का, जो इनएलियनेबल राइट्स है हमारे, इनएलियनेबल राइट्स यानी कि वो राइट्स जो हमसे कोई छीन नहीं सकता, हम इंडियन लोगों के या फिर किसी भी ह्यूमन के, किसी भी पॉपुलेशन के जो राइट्स होते हैं कि हमारे पास फ्रीडम होगी, हमारे पास हमारे हार्डवर्क का जो फ्रूट्स हैं वो हमें मिलेंगे, इसको हमसे कोई छीन नहीं सकता। और अगर कोई गवर्नमेंट हमारे जो राइट्स है वो हमसे छीनेगी तो हमारे पास राइट है उसको चेंज करने का या फिर उसको अबॉलिश करने का। अब हम बात करते हैं दांडी की, कि इंडिपेंडेंस डे तो डे तो मना लिया, उसके बाद गांधी जी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट काम किया। गांधी जी ने पकड़ा सॉल्ट लॉ को। सॉल्ट लॉ हमारे ब्रिटिश इंडिया का one of the most hated, one of the most disliked law था। इसमें क्या था, जो सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग की मोनोपोली थी वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट के हाथों में दे दी गई थी और कोई भी सॉल्ट को मैन्युफैक्चर नहीं कर सकता। अब गांधी जी ने सॉल्ट लॉ को ही पकड़ा क्योंकि गांधी जी समझते थे कि अगर पूरी इंडिया की जनता को एक करना है तो सबसे हेटेड लॉ को पकड़ना होगा। ये गांधी जी की टैक्टिकल विजडम को पोर्ट्रे करता है। हर एक हाउस होल्ड में सॉल्ट यूज़ किया जा सक-, जाता है, सॉल्ट इंडिस्पेंसेबल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको रिप्लेस नहीं किया जा सकता। डोमेस्टिक यूज़ में होता है, सबको यूज़ करना है, लेकिन सिर्फ स्टेट बना रही है तो सबको यूज़ करने के लिए परचेज करना पड़ रहा है मार्केट से, जो कि हाई प्राइसेस पे शॉप्स में मिल रहा था। तो ये अगर मोनोपोली ख़त्म हो जाएगी तो जो हाई प्राइसेस सॉल्ट के लिए पे करना पड़ता है ये नहीं करना पड़ेगा। तो सिंस इसको सब लोग हेट करते हैं तो गांधी जी ने बोला क्यों ना इसी को ब्रेक किया जाए और सबको यूनाइट किया जाए ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट। यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं, दांडी मार्च में गांधी जी और उनके साथ बहुत सारे लोग चल रहे हैं। और फिर ये दूसरी इमेज आप देख सकते हैं, यहाँ पे they are picking salt. अब किया क्या, गांधी जी ने सॉल्ट मार्च अनाउंस कर दी। गांधी जी की जो सॉल्ट मार्च थी, गांधी जी जो चैलेंज पोज करने वाले थे ब्रिटिशर्स को, ये इंडियंस तो समझ रहे थे इसलिए इंडियंस इनको सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन ब्रिटिश राज को ये चीज़ समझ में नहीं आई। गांधी जी ने प्रायर नोटिस दे दिया था कि हम सॉल्ट मार्च करने वाले हैं लॉर्ड, वाइसरॉय लॉर्ड इरविन को। वाइसरॉय यानी कि जो ब्रिटिश क्राउन का जो रिप्रेजेंटेटिव होता है इंडिया में, यानी कि बेसिकली सबसे हाईएस्ट ऑफिशियल जो ब्रिटिशर्स का होता था, उसको एक बता दिया गया, नोटिस दिया गया कि हम करने वाले हैं। लेकिन इरविन को लगा कि यार होगा कुछ थोड़ा बहुत कर रहे होंगे, उन्होंने इसकी इंपॉर्टेंस नहीं समझी, सिग्निफिकेंस को नहीं समझा।
ट्वेल्थ मार्च 1930 गांधी जी ने अपने साबरमती के आश्रम से वॉक करना चालू किया। कहाँ तक? ओशन के किनारे तक, और वहाँ पे सॉल्ट वो पिक करने वाले थे। थ्री वीक्स लेटर वो पहुँचे ओशन में, वहाँ पे उन्होंने फीस्टफुल सॉल्ट पिक किया। बेसिकली जो सॉल्ट लॉ था उसको ब्रेक किया और क्रिमिनल बन गए। और ये सिर्फ गांधी जी ने सॉल्ट मार्च नहीं किया, अलग-अलग जगहों पे बहुत सारे लोगों ने पैरेलल सॉल्ट मार्च किए और सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया। अब यहाँ पे गांधी जी ने क्या लिखा है कि गांधी जी ने सॉल्ट को ही क्यों चूज़ किया, वो गांधी जी के वर्ड्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इस बॉक्स में पढ़ सकते हैं। ये दूसरे वाले बॉक्स में गांधी जी की एक स्पीच है, वो आप पढ़ना चाहते हैं तो वो लिखी हुई है। इन जो बॉक्सेस हैं इनसे क्वेश्चंस मेनली को कैसे आएंगे, ये बॉक्स दिया होगा और आपको चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जा रहे होंगे, जो कि हमने पूरा कवर कर लिया है। लेकिन अगर आप गांधी जी के वर्ड्स पढ़ना चाहते हैं तो ये बॉक्स में पूरे दिए हुए हैं। अब जैसे कि नॉन कॉपरेशन के टाइम पे हुआ था, एक चीज़ है कि गांधी जी ने या फिर नेशनल लीडर्स ने बोला है कि ऐसे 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 हमें करना है। दूसरी चीज़ क्या है, लोग उसको कैसे देख रहे हैं और लोग क्या क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। वहाँ पे भी यही हुआ था, लोग अपने हिसाब से एक्शंस ले रहे थे, यहाँ पे भी वही हुआ। अक्रॉस इंडिया अलग अलग जगहों पे लोग अपने अपने एक्शंस ले रहे थे। कुछ पेजेंट्स ने जो कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉज थे उनको ब्रीच किया। अब लॉज बना दिए गए थे कि ये जो पेजेंट्स हैं, इनके कैटल्स हैं, ये फॉरेस्ट में एंटर नहीं कर सकते, तो इसको ब्रेक किया गया। इसके अलावा टाउन्स में फैक्ट्री वर्कर्स स्ट्राइक पे चले गए, लॉयर्स ने ब्रिटिश कोर्ट्स को बॉयकॉट किया, स्टूडेंट्स ने गवर्नमेंट के जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनको बॉयकॉट किया। 1920-22 नॉन कॉपरेशन के टाइम पे भी क्या हुआ था, गांधी जी ने अनाउंस किया था कि हम नॉन कॉपरेट करेंगे, और फिर जितने भी लोग थे वो अपने अपने हिसाब से एक्शंस ले रहे थे, अपना जो डिसकंटेंट है ब्रिटिश ऑफिशियल्स की तरफ वो शो कर रहे थे। यहाँ पे भी वही होने लगा, ब्रिटिशर्स ने फिर से वही एक्शन लिए, जितने भी ये डिसेंटर्स थे उनको क्या किया, जितने भी क्रिमिनल्स थे उनको इन्होंने जेल में डालना चालू कर दिया। सॉल्ट मार्च के सिलसिले में सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा इंडियंस को अरेस्ट किया गया। तो आपको समझ में आ ही रहा है कि कितना huge population was following Gandhi ji और इतने सारे लोग इंडिया में ब्रिटिशर्स के अपोजिंग हो गए थे। गांधी जी का जो सॉल्ट मार्च था सी शोर की तरफ, अगर इसको हमें ट्रेस करना है कि कैसे प्रोग्रेस चल रही थी, क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही थी, क्या बोला जा रहा था, तो एक बहुत शानदार हमारे पास सोर्स है सीक्रेट रिपोर्ट्स जो लिखी जा रही थी। बेसिकली ब्रिटिशर्स ने पुलिस ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया था कि भाई देखो कि क्या हो रहा है, और ये जो ऑफिशियल्स थे ये अपनी रिपोर्ट्स लिख रहे होते थे इन मूवमेंट से रिलेटेड। इसमें गांधी जी जो भी स्पीचेस वगैरह देते थे ऑन रूट, ये एक फ्रेंच वर्ड है ऑन रूट, मीनिंग तो आपको समझ में आ गया है, अपनी जर्नी में जो भी स्पीचेस वगैरह देते थे उनको लिखा जा रहा होता था, यह हमें देखने को मिलती है। इन स्पीचेस में गांधी जी ने जो लो-, लोकल ऑफिशियल्स थे जो गवर्नमेंट के अंडर काम कर रहे थे, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, उनसे बोला कि आप अपना गवर्नमेंट की जॉब छोड़ दो, गवर्नमेंट को बॉयकॉट करो और हमारे फ्रीडम स्ट्रगल को ज्वाइन कर लो। एक विलेज का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, वसना। गांधी जी ने अपर कास्ट के लोगों को क्या बोला कि अगर आपको स्वराज चाहिए तो आपको अनटचेबल्स को सर्व करना पड़ेगा। सिर्फ ये जो सॉल्ट लॉ है या फिर कोई सा भी लॉ है उसको हमने हटवा दिया, बंद करवा दिया, रिपील करवा दिया, तो इससे आपको स्वराज नहीं मिल जाएगी। अगर आपको स्वराज चाहिए तो पहले उन गलतियों को फिक्स करो, पहले जो आपने रॉन्ग डूइंग्स किए हैं अनटचेबल्स के अगेंस्ट, उसका पश्चाताप करो और उसके बाद ही हमें, हम कैपेबल बन पाएंगे स्वराज के। गांधी जी का कहना था अगर स्वराज चाहिए तो हिंदू, मुस्लिम, पारसी, सिख, हम सबको यूनाइट होना पड़ेगा। ये जो पुलिस जो स्पाई कर रहे थे गांधी जी को, ये लोग पूरे इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहे थे। ये बताते हैं कि विलेजेस के हर कास्ट के लोग सुनने को आ रहे थे, विमेन हो चाहे मैन हो, ये सब अटेंड कर रहे थे गांधी जी के जो स्पीचेस वगैरह होते थे उनको। गांधी जी के सपोर्ट में हज़ारों लोग आ रहे थे, ये वॉलंटियर कर रहे थे नेशनलिस्ट कॉज को ज्वाइन करने के लिए। और जितने इतने सारे ऑफिशियल्स भी थे जिन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया था गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट से, वो भी अब इन, अ, मूवमेंट्स को ज्वाइन कर रहे थे। पुलिस के डिस्ट्रिक्ट सुपरिंटेंडेंट ने गवर्नमेंट को लिखते हुए बताया कि Gandhi ji appearing calm and collected, ऐसा लगता है कि काम एंड कंपोज्ड इंसान है और जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहे हैं ये स्ट्रेंथ को गैदर करते चले जा रहे हैं। एक दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हमारे पास है अमेरिका की टाइम मैगजीन। ये एक अमेरिकन न्यूज़ मैगजीन है, इसने सॉल्ट मार्च को काफ़ी ज़्यादा कवर किया। इनिशियली ये गांधी जी को स्कॉर्न कर रही थी, यानी कि गांधी जी को डिसडेन कर रही थी, गांधी जी को काफ़ी ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट कर रही थी। इनका, इन्होंने जो रिमार्क्स दिए वो ये थे कि Gandhi ji is a guy of spindly frame and spidery loins. Spindly frame यानी कि काफ़ी पतला दुबला सा इंसान है, ज़्यादा कुछ चल नहीं पाएगा ये। स्पाइडरी लॉइंस यानी कि स्पाइडर की तरह जो कमर है उससे इसके हाथ और पाँव पतले पतले निकले हुए हैं, स्पाइडरी फ्रेमवर्क है इनका। इस तरीके से काफ़ी डेरोगेटरी टर्म से इनको गांधी जी को ये रेफर कर रही थी। इन्होंने जो फर्स्ट अपनी रिपोर्ट लिखी सॉल्ट मार्च के तरफ, उसने, उसमें इन्होंने लिखा कि गांधी जी जो है वो अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच ही नहीं पाएंगे सॉल्ट मार्च में, क्योंकि काफ़ी पतला दुबला सा ये इंसान है। गांधी जी के बारे में इन्होंने लिखा कि सेकेंड डे की वॉकिंग इन्होंने सॉल्ट मार्च में करी और उसके बाद ज़मीन पे गिर गए, ये थक गए थे काफ़ी ज़्यादा। तो ये बेसिकली बोल रहे थे कि जो the emaciated Saint, यानी कि ये जो पतला दुबला सा जो सेंट है ये अपनी जर्नी को कभी कंप्लीट कर ही नहीं पाएगा, फिजिकली ये बहुत वीक है, इसलिए ये ज़्यादा आगे तक नहीं जा पाएंगे। लेकिन टाइम मैगजीन ने अपने जो ओपिनियंस थे बहुत जल्दी पलट लिए। एक हफ्ते बाद ही इन्होंने जो लिखना चालू किया वो जस्ट ऑपोजिट था, गांधी जी की तारीफ करने लगे और ब्रिटिशर्स के बा-, के बारे में उल्टा सीधा लिखने लगे। अब ये लिख रहे थे, इन्होंने देखा कि भाई इतनी पॉपुलैरिटी इनको मिल रही है, इतने फॉलोअर्स इनके बढ़ रहे हैं, तो उन्होंने टाइम मैगजीन ने इनके बारे में लिखा कि अब जो ब्रिटिशर्स हैं वो काफ़ी डेस्परेटली एंशियस हैं। गांधी जी को अब इन्होंने सेंट टर्म से रेफर किया और स्टेट्समैन बुलाया। स्टेट्समैन यानी कि राजनेता, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल लीडर की तरह आप गांधी जी को ये रेफर कर रहे थे।
इनका कहना था कि गांधी जी जो एक्ट्स कर रहे हैं वो क्रिश्चियन आइडियोलॉजी के एक्ट्स हैं और क्रिश्चियन एक्ट्स को ये यूज़ कर रहे हैं क्रिश्चियन बिलीफ्स वाले ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो अब टाइम मैगजीन पलट गई थी। अब हमें क्या देखने को मिलता है, जो सॉल्ट मार्च है ये तीन रीज़न है एटलीस्ट जिसके कारण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला रीज़न तो यही हो गया कि इसको अब वर्ल्ड अटेंशन मिल रही थी, टाइम इसको कवर कर रहा है, अमेरिकन और यूरोपियन जो, अ, प्रेस है वो इसको कवर कर रहा था। सेकेंड रीज़न है, पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी नेशनलिस्ट एक्टिविटी में विमेन ने इतने ह्यूज नंबर में पार्टिसिपेट किया था। सोशलिस्ट एक्टिविस्ट कमला देवी चट्टोपाध्याय थी, इन्होंने गांधी जी को बोला कि आप अब जो मूवमेंट कर रहे हो उसमें विमेन को भी इंक्लूड करने की कोशिश करिए। कमला देवी उन काफ़ी विमेन्स में से एक थी जो कोर्ट अरेस्ट हुई थी। बेसिकली सॉल्ट और लिक्वर लॉस ये लोग ब्रेक कर रहे थे और कोर्ट अरेस्ट यानी कि खुद से अरेस्ट हो रहे थे। ये एक नॉन वायलेंट तरीका था प्रोटेस्ट करने का कि हम लॉस को ब्रेक करेंगे और फिर हम खुद से जाएंगे और अरेस्ट हो जाएंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है अरेस्ट होने में। लेकिन इस तरीके से अब विमेन भी पार्टिसिपेट कर रही थी। थर्ड रीजन है, अब जो सॉल्ट मार्च था इसने फिर एक बार ब्रिटिशर्स को रियलाइज करा दिया था कि उनका जो राज, राज है वो फॉर एवर लास्ट नहीं करने वाला है। अब इनको कुछ पावर्स को डिवॉल्व करना पड़ेगा इंडियंस की तरफ, कुछ पावर्स इंडियंस के हाथों देनी पड़ेगी। इसके बाद हुए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस। अब बेसिकली ब्रिटिश गवर्नमेंट कोशिश कर रही थी कि भाई कुछ कंक्लूड किया जाए, कुछ स्टेप्स लिए जाएं जो चीज़ें उनको फिक्स करने के लिए। नवंबर 1930 में पहली फर्स्ट राउंड मीटिंग की गई राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की, लेकिन इंडिया के जितने भी इंपॉर्टेंट लीडर्स थे उनमें से किसी ने भी इनको ज्वाइन, इसको ज्वाइन नहीं किया। तो hence it was a futile meeting, basically कोई भी चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं डिसीजन लिए गए। फिर 1931 जनवरी में गांधी जी रिलीज हुए जेल से और उसके बाद उन्होंने बहुत सारी लंबी लंबी मीटिंग्स करी वाइसरॉय के साथ, और इन मीटिंग्स के बाद बना गांधी इरविन पैक्ट। इसमें क्या डिसाइड किया गया कि जो सिविल डिसोबीडियंस चल रहा है, जो लॉज वगैरह ब्रेक किए जा रहे हैं, इनको बंद कर दिया जाएगा। उसके बदले में जितने भी प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज किया जाए और जो सॉल्ट लॉ है कि आप मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते वो बंद किया जाए, अब मैन्युफैक्चर अलाउ किया जाए। तो ये एक्शंस हुए गांधी इरविन पैक्ट के बाद, जिसको रेडिकल नेशनलिस्ट, काफ़ी सारे एक्सट्रीम नेशनलिस्ट थे, उन्होंने काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया और अपोज किया। इन लोगों का मानना था कि गांधी जी ने ये क्या किया इरविन के साथ, आप चाहते तो पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस मांग लेते इंडिया के लिए, आपने तो फालतू कुछ भी डिमांड अच्छे से की नहीं, आपने सिर्फ जो इंडिपेंडेंस है उसके लिए फ्यूचर में टॉक्स का अश्योरेंस ले लिया, आपने एक्चुअल में इंडिपेंडेंस वगैरह कुछ मांग ही नहीं पाए। फिर हुआ सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1931 के लेटर पार्ट में, यानी कि लेटर फेज के जो मंथ्स है उसमें ये हुआ। यहाँ पे गांधी जी गए कांग्रेस को रिप्रेजेंट करते हुए और इनके क्लेम क्या थे कि कांग्रेस हमारे इंडिया को रिप्रेजेंट करेगी, लेकिन इसको चैलेंज मिला तीन ग्रुप से।
सबसे पहले मुस्लिम लीग, इनने बोला कि जो कांग्रेस है वो हमारी मुस्लिम माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट नहीं करते, मुस्लिम माइनॉरिटी को तो हम रिप्रेजेंट करते हैं। सेकंड प्रिंसेस, प्रिंसेस का कहना था हमारे जो प्रिंसली स्टेट है यहाँ पे कांग्रेस का कोई नहीं है, हम हैं यहाँ के प्रिंस, तो हम हैं यहाँ के लीडर, तो हमको भी ये लोग रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। और थर्ड भीमराव अंबेडकर ने अपोज किया, ये काफ़ी अच्छे लॉयर और एक थिंकर थे। इनका कहना था कि चाहे गांधी जी हो चाहे कांग्रेस हो, ये लोग सबसे जो लोएस्ट कास्ट है इंडिया की उनको रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो जो हमारे यहाँ के लंदन के कॉन्फ्रेंसेस चल रहे थे ये अनकंक्लूसिव थे, इनमें कोई एक्चुअल डिसीजंस नहीं लिए जा रहे थे। तो गांधी जी ने बोला चलो हम वापस चलते हैं इंडिया और जो सिविल डिसोबीडियंस है उसी को कंटिन्यू करते हैं, लॉज वगैरह ब्रेक करते हैं। अब नए विसरॉय बने थे लॉर्ड विलिंगडन, और जो विलिंगडन थे ये गांधी जी की तरफ काफ़ी ज़्यादा अनसिम्पैथेटिक थे। यहाँ पे आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की एक फ़ोटो देख सकते हैं, यहाँ बीच में हमारे गांधी जी बैठे हुए हैं। अभी जो हमारे विलिंगडन थे इन्होंने एक लेटर लिखा था अपनी सिस्टर को, वो हम यहाँ पे पढ़ते हैं। इन्होंने विलिंगडन ने लिखा था कितनी अच्छी ब्यूटीफुल दुनिया होती अगर गांधी इसमें ना होता। गांधी जो है ना ये जितने भी एक्शंस लेता है वो बोलता है कि गॉड की तरफ, गॉड से इंस्पिरेशन उसको मिल रही है, लेकिन एक्चुअल में सिर्फ पॉलिटिकल मैन्यूवर्स कर रहा होता है। वैसे मैं इनकी टोन में बोल रहा हूँ, अपनी टोन में नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, कर रहे होते हैं। गांधी जी के बारे में इन्होंने लिखा कि जो अमेरिकन प्रेस है वो इनकी काफ़ी तारीफ कर रही है कि अच्छा इंसान है, ये वो ये वो, लेकिन एक्चुअल में फैक्ट ये है कि हम एक अनप्रैक्टिकल, एक मिस्टिकल, मिस्टिकल यानी कि वो लोग जो गांधी को एकदम एसोसिएट कर रहे हैं मैजिकल पावर्स के साथ, और एक सुपरस्टिशियस लोगों के बीच में खड़े हुए हैं, और ये लोग गांधी को होली देखने लगे हैं, गांधी को भगवान मानने लगे हैं, लेकिन वो एक पॉलिटिकल गेम प्ले खेल रहा है। फिर इसके बाद 1935 में a new government of India act ने प्रॉमिस किया कि एक रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हम परमिट करेंगे, इंडिया को अब हम गवर्नेंस में पार्टिसिपेशन देंगे, जिसके 2 साल बाद इलेक्शंस कराए गए। लेकिन यहाँ पे रिस्ट्रिक्टिव, रिस्ट्रिक्टेड फ्रेंचाइज था, यानी कि सारे सेक्शंस को वोट करने की परमिशन नहीं थी, कुछ सेक्शंस को दी गई। इस वोटिंग के बाद कांग्रेस ने 8 आउट ऑफ 11 प्रोविंसेस में काफ़ी अच्छी विक्ट्री होल्ड करी, जिसके बाद कांग्रेस के प्राइम मिनिस्टर सेटअप किए गए और कांग्रेस के प्राइम मिनिस्टर ने ऑफिस होल्ड किया। ये ब्रिटिश गवर्नर के अंडर में थे, उनके सुपरविजन में थे। सितंबर 1939 कांग्रेस मिनिस्टर्स और उनके ऑफिस के पावर में आने के 2 साल बाद क्या हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर ब्रोक आउट हो गई। Mahatma Gandhi और जो हमारे जवाहरलाल नेहरू थे, दोनों ही हिटलर और नाजी के अगेंस्ट थे, इनके अपोज में थे। तो इन्होंने ब्रिटिशर्स को एक ऑफर दिया कि अगर आपको कांग्रेस का सपोर्ट चाहिए वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे, तो आपको हमें प्रॉमिस करना पड़ेगा कि जैसे ही वॉर खत्म होगी इंडिया को आप इंडिपेंडेंस दे दोगे। लेकिन इनका जो ऑफर था इसको रिफ्यूज़ कर दिया गया था। तो कांग्रेस ने बोला ठीक है, हम भी आपके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेंगे। जितनी भी इनकी मिनिस्ट्रीज थी इन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया अक्टूबर 1939 में।
1940-41 में कांग्रेस ने अपने वापस से सत्याग्रह वगैरह ऑर्गेनाइज करना चालू कर दिए, वापस से अब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट एक्शंस ले रहे थे और अब डिमांड कर रहे थे कि जो वॉर खत्म होगी उसके साथ हमें इंडिपेंडेंस भी चाहिए। 1940 की मार्च में अब हमारे पास नए प्रॉब्लम्स आने लगते हैं। जो मुस्लिम लीग है इन्होंने रेजोल्यूशन पास कर दिया कि अब हमें ऑटोनॉमी चाहिए हमारे जितने भी मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज हैं वहाँ पे। तो अब हमारा जो पॉलिटिकल सिनेरियो है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो गया है। अब यहाँ पे सिर्फ ये नहीं है कि इंडियंस वर्सेस ब्रिटिशर्स चल रहा है, अब पावर मुस्लिम लीग को भी चाहिए। तो अब तीन कैरेक्टर्स आ गए, मुस्लिम लीग, कांग्रेस और ब्रिटिश, और इन तीनों के बीच में प्रॉब्लम्स चल रही हैं। अब ब्रिटेन की अगर अपन बात करें तो वहाँ पे ऑल पार्टी गवर्नमेंट फॉर्म हो चुकी है। ऑल पार्टी गवर्नमेंट यानी कि सारे पार्टीज के मेंबर्स ने मिलकर गवर्नमेंट बनाई है। तो वहाँ पे एक पार्टी है लेबर पार्टी। लेबर पार्टी के जो मेंबर्स थे वो तो सिंपैथेटिक थे इंडियन डिमांड्स और एस्पिरेशंस की तरफ, लेकिन इस पार्टी का जो प्राइम मिनिस्टर था वो कंजर्वेटिव पार्टी को बिलोंग करता था। ये थे विंस्टन चर्चिल, और विंस्टन चर्चिल एक इंपीरियलिस्ट थे, यानी कि ये जो कॉलोनियलिज्म है उसको और भी ज़्यादा स्ट्रेंथन करना चाहते थे और भी ज़्यादा प्रमोट करना चाहते थे। इनका कहना था मैं किंग का जो क्राउन है, ब्रिटिश क्राउन का फर्स्ट मिनिस्टर हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर हूँ, मैं लिक्विडेट करने नहीं आया हूँ पावर, बल्कि मैं तो ब्रिटिश एम्पायर की पावर को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए आया हूँ। तो ये और भी ज़्यादा कॉलोनीज को स्प्रेड करना चाहते थे, स्ट्रेंथन करना चाहते थे। फिर in the spring of 1942 Churchill was persuaded कि एक मिनिस्टर को इंडिया भेजा जाए। ये मिनिस्टर थे सर स्टेफर्ड क्रिप्स। क्रिप्स की यहाँ साइड में आप फोटो देख सकते हैं। यहाँ पे क्या जोक क्रैक हुआ ये तो हमको नहीं, मैं, मैं बताऊँ, मैं बता रहा हूँ क्या जोक क्रैक हुआ। क्रिप्स ने बोला भाई गांधी थोड़ा पैसे वैसे ले ले भाई, शांत बैठ जा। गांधी पैसा बात है, पैसा बात है, पैसे से शांत नहीं बैठेंगे। यही हुआ था, मैं वहीं पे था। तो क्रिप्स क्यों आए थे हमारे इंडिया में? क्रिप्स आए थे यहाँ पे कुछ सेटलमेंट करने के लिए, गांधी जी कांग्रेस के साथ कुछ सेटलमेंट वगैरह हो जाए, कुछ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। यहाँ पे बातें बातें हुई, डिस्कशन हुए, यही कोशिश की गई। कांग्रेस ने अपना पॉइंट क्लियर रख दिया कि अगर ब्रिटिश चाहती है कि कांग्रेस एक्सिस पावर्स के अगेंस्ट सपोर्ट करे इंडिया को डिफेंड करने में, एक्सिस पावर में कौन आ गए? जापान, जर्मनी और इटली, इनके अगेंस्ट वॉर चल रही थी। अगर कांग्रेस का सपोर्ट आपको चाहिए तो जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें आप जो विसरॉय है वो डिफेंस मेंबर हमारे इंडिया का बनाए, हमें इंडियन रिप्रेजेंटेटिव दे दे। तो ये पूरी बातें हुई। अब हम आगे की बात करते हैं और क्विट इंडिया के ऊपर बढ़ते हैं। सर क्रिप्स का जो क्रिप्स मिशन था वो फेल हो चुका था, कोई कंक्लूसिव रिजल्ट उन्होंने ड्रॉ नहीं किया। तो गांधी जी ने बोला हम अपना थर्ड मेजर मूवमेंट स्टार्ट करेंगे ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट, जो कि होगा हमारा द क्विट इंडिया मूवमेंट। ये स्टार्ट हुआ अगस्त 1942 में। इसके स्टार्ट में ही गांधी जी को तो जेल में डाल दिया गया था, लेकिन जो यंगर एक्टिविस्ट थे इन्होंने मोर्चा संभाला, स्ट्राइक्स वगैरह करने का, स्ट्राइक्स ऑर्गेनाइज किए, साबोटाज करने का काम किया गवर्नमेंट को। बेसिकली गवर्नमेंट के अगेंस्ट ये लोग सारे एक्शंस वगैरह ले रहे थे।
कांग्रेस के जो सोशलिस्ट मेंबर्स थे, फॉर एग्जांपल जयप्रकाश नारायण, ये लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अंडरग्राउंड रेजिस्टेंस पोज किया, यानी कि सीक्रेटिवली ये लोग एक्शंस ले रहे थे गवर्नमेंट के अगेंस्ट। कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में तो सेल्फ गवर्नेंस होने लगा था, फॉर एग्जांपल वेस्टर्न साइड का सतारा, ईस्टर्न साइड का मदीनीपुर, यहाँ पे इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट्स फॉर्म हो गई थी जो खुद से खुद को ऑर्गेनाइज कर रही थी, कोर्ट्स फॉर्म कर रही थी, गवर्न करने का काम कर रही थी। जब ब्रिटिशर्स ने इस रेबेलियन को सप्रेस करना चालू किया तो काफ़ी फोर्सफुली उन्होंने किया ये काम, लेकिन फिर भी उनको एक साल से ज़्यादा का टाइम इसमें लग गया। जो क्विट इंडिया मूवमेंट था वो काफ़ी एक मास स्केल पे एक मूवमेंट चल रहा था जिसमें हज़ारों लोग इंडियन के ऑर्डिनरी सिटीजन्स ज्वाइन कर रहे थे। स्पेशली जो हमारी यंग सिटीजन्स थे वो लोग इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे थे। जो कॉलेज वगैरह के बच्चे थे अब वो कॉलेज छोड़ रहे थे और जेल भरने का काम कर रहे थे इस टाइम पे। एक तरफ क्या हो रहा है, जो कांग्रेस के लीडर्स वगैरह हैं इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जेल जा रहे हैं। दूसरी तरफ सिंस हमारी मुस्लिम लीग को काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, जो जिन्ना है और उनके जो कलीग्स हैं वो अपने इन्फ्लुएंस को स्प्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं। ये वही टाइम है जब एक तरफ कांग्रेस के लीडर्स जेल में हैं, दूसरी तरफ पंजाब और सिंध जैसे प्रोविंसेस में जहाँ पे मुस्लिम लीग का इन्फ्लुएंस पहले नहीं था, अब बढ़ना चालू हुआ और मुस्लिम लीग ने अपने जो इन्फ्लुएंस है उसको एक्सपांड करने का काफ़ी ज़्यादा काम यहाँ पे कर लिया। 1944 जून का टाइम था जब जो वॉर थी हमारी सेकेंड वर्ल्ड वॉर वो एंड के होने के कगार पे थी। इस टाइम पे गांधी जी को भी रिलीज कर दिया गया था प्रिजन से, तो गांधी जी बाहर निकलते हैं और लेटर पीरियड में इस साल के जिन्ना के साथ मीटिंग्स वगैरह कर रहे होते हैं। गांधी जी की कोशिश ये है कि जिन्ना और मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में जो इतना बड़ा गैप बनता चला जा रहा है उसको ख़त्म किया जाए। अगर हम बात करें ब्रिटेन की, तो इस टाइम पे 1945 में वहाँ पे लेबर पार्टी की गवर्नमेंट फॉर्म हो चुकी है। जो लेबर पार्टी है वो इस तरीके से देख रही है कि हम इंडिया को इंडिपेंडेंस प्रोवाइड कर देंगे। अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारे यहाँ के वाइसरॉय अभी हैं लॉर्ड वेवेल, जिन्होंने कांग्रेस और लीग को टॉक्स के लिए ऑर्गेनाइज किया, इनके बीच में कम्युनिकेशन करवाया। अर्ली 1946 में इलेक्शंस करवाए गए, फ्रेश इलेक्शंस प्रोविंशियल लेवल पे, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में, जिसमें जो जनरल सीट्स थी उसमें तो काफ़ी डोमिनेंटली कांग्रेस ने जीता, लेकिन जो मुस्लिम्स के लिए रिजर्व सीट्स थी वहां पे मुस्लिम लीग जीती। तो क्लियरली इंडिया का पॉलिटिकल पोलराइजेशन हो चुका था, यानी कि अब जो मुस्लिम्स है वो मुस्लिम लीग को सपोर्ट कर रहे हैं, जो बाकी जनरल ऑडियंस है वो कांग्रेस को सपोर्ट कर रही है। ऐसे दो सेक्शंस हमारे यहाँ पे बन चुके थे। इसके बाद एक कैबिनेट मिशन आता है समर ऑफ 1946। अगेन ये भी कोशिश करता है कांग्रेस और लीग को किसी एक कंक्लूजन में लेके आने के लिए, लेकिन ये नहीं हो पाता। कोशिश ये होती है कि कांग्रेस और लीग के बीच में एक अग्रीमेंट लाया जाए कि ऐसा फेडरल सिस्टम होगा जहां पे सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट होगी, प्रोविंशियल लेवल पे प्रोविंसेस को भी कुछ ऑटोनॉमी होगी, लेकिन अगेन जो हमारी कांग्रेस और लीग थी उसमें कोई अग्रीमेंट नहीं हुआ। तो जब कोई कंक्लूजन नहीं आ रहा था, जो टॉक्स थे वो फेल हो रहे थे, तो जिन्ना ने बोला डायरेक्ट एक्शन डे प्रपोज किया। इन्होंने बोला कि जो हमारी लीग है वो अब डिमांड कर रही है पाकिस्तान की। डेजिग्नेटेड डे वाज 16 अगस्त 1946।
जिस दिन कैलकाटा में काफ़ी ज़्यादा राइट्स भड़क गए, लोग एक दूसरे को मार रहे थे, काफ़ी ब्लडी राइट्स थे। इसके बाद ये जो राइट्स थे वो बाकी जगहों पे भी फैले, रूरल बंगाल तक गए, बिहार तक गए, ऊपर साइड यूनाइटेड प्रोविंस तक गए और पंजाब तक गए, जहां पे अब हिंदू और मुस्लिम के बीच में दंगे भड़क रहे हैं। किसी जगह पर मुस्लिम सफ़र कर रहे हैं तो किसी जगह पर हिंदू। फरवरी 1947 जो हमारे वेवेल थे, अब उनको रिप्लेस किया वाइसरॉय लॉर्ड माउंटबेटन ने। माउंटबेटन ने एक फाइनल टॉक करवाया हमारी कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। अगेन ये भी इनकंक्लूसिव रहा, किसी अग्रीमेंट पे ये लोग नहीं आए थे। तो इन्होंने बोला ठीक है, इंडिया अब फ्री होगा लेकिन डिवाइड भी होगा, क्योंकि आप मुस्लिम लीग और जो कांग्रेस है वो किसी एक यूनाइटेड इंडिया के कंक्लूजन पे उतर नहीं पा रही है। लीग थी जो हमारी वो डिमांड करी थी पाकिस्तान के डिवीजन का, तो वही होता है। पावर जो हमारी इंडिया के पास आने वाली है, इंडिया को फ्रीडम मिलेगी फिफ्टींथ अगस्त में, और जब फिफ्टींथ अगस्त आती है इंडिया को फ्रीडम तो मिल जाती है, लेकिन इंडिया डिवाइड भी हो जाता है इंडिया और पाकिस्तान में। इस दिन को दिल्ली में और इंडिया के बाकी पूरे टाइम पूरे एरियाज में सेलिब्रेशन हो रहा था, गस्टो, यानी कि काफ़ी एक्साइटमेंट था लोगों में, लोग काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रेट कर रहे थे इस चीज़ को। दिल्ली का एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है कि president of the constituent assembly में अपनी मीटिंग में जब गांधी जी का स्टार्टिंग में ही नाम लिया, उनकी तारीफ करी, तो काफ़ी प्रोलॉन्ग्ड अपलॉज देखने को मिला। लोग काफ़ी ताली वाली बजा रहे थे, शाउट कर रहे थे गांधी जी के सपोर्ट में। असेंबली के बाहर जनता चिल्ला रही थी Mahatma Gandhi जी की जय। तो ये सब हमें देखने को मिलता है। लेकिन गांधी जी इस टाइम पे क्या कर रहे थे वो भी हम देख लेते हैं। The last heroic days. Mahatma Gandhi ने पूरा टाइम फाइट किया था, लेकिन जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली फिफ्टींथ अगस्त 1947 में, तो किसी भी फेस्टिविटीज़ में, किसी भी सेलिब्रेशन का गांधी जी पार्ट नहीं बने। गांधी जी ने किसी फंक्शन को अटेंड नहीं किया, किसी जगह पर फ्लैग हॉइस्ट नहीं किया। इसके बदले गांधी जी ने किया एक 24 आवर का फास्ट। गांधी जी का कहना था कि भले ही आप फ्रीडम मिल गई है, लेकिन it has come at a at an unacceptable price, क्योंकि अब इंडिया डिवाइड हो चुका है, हिंदूज और मुस्लिम्स एक दूसरे की जान के पीछे लग रहे हैं और ये बिल्कुल भी सही प्राइस नहीं है इंडिपेंडेंस की हमारे लिए। डीजी तेंदुलकर गांधी जी के एक और बायोग्राफर है, उन्होंने लिखा है कि सितंबर और अक्टूबर के मंथ्स में गांधी जी हॉस्पिटल्स और रेफ्यूजी कैंप्स विजिट कर रहे थे। इस टाइम पे बहुत सारे लोग सफ़र कर रहे थे, राइट्स हो रहे थे, माइनॉरिटीज़ थी इंडिया में, जिनको कंसोल करने के लिए गांधी जी उनको बार बार विजिट कर रहे थे। गांधी जी ने सिख और हिंदूज और मुस्लिम से बोला कि अब आप अपना पास्ट भूल जाओ, आपका जो सफरिंग्स है उन पर ड्वेल मत करो, बल्कि अब आप फ्यूचर को देखो, फ्यूचर में एक दूसरे की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, फेलोशिप की फीलिंग लेके आओ और डिटर्मिन करो कि अब आप पीस में रहना चाहते हो, एक दूसरे के साथ दोस्ती कर लो। गांधी जी के और नेहरू जी के इनिशिएटिव पर जो कांग्रेस था उसने एक राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज़ के लिए रेजोल्यूशन पास किया। जो कांग्रेस पार्टी थी वो कभी भी नहीं चाहती थी कि नेशन डिवाइड हो, टू नेशन थ्योरी पे बिलीव नहीं रखती थी, लेकिन India was divided into India and Pakistan against the will of Congress. लेकिन कांग्रेस अभी भी इंडिया को बता रहे थे कि हम अलग अलग रिलीजन्स, रेस और लोगों के लैंड है, हमारे यहाँ डाइवर्सिटी है और चाहे कुछ भी हो जाए, पाकिस्तान में कुछ भी होता रहे, इंडिया हमेशा एक डेमोक्रेटिक सेकुलर स्टेट रहेगा जहाँ पे सारे सिटीजन्स, चाहे वो किसी भी क्लास, किसी भी क्रीड, किसी भी रिलीजन वाले हों, उन सबको हम राइट्स देंगे, सबको हम प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे। जितना अच्छा हम प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं उतना अच्छा। कांग्रेस अश्योर करना चाहती थी कि जो माइनॉरिटीज़ हैं इंडिया की, उनको अश्योरेंस मिले कि स्टेट उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा against any kind of aggression जो उनके अगेंस्ट हो सकता है। कई स्कॉलर्स का कहना है जो इंडिपेंडेंस के बाद के कुछ मंथ्स थे वो गांधी जी की लाइफ का फाइनेस्ट आवर थे। बेसिकली ये बोला जाता है, स्कॉलर्स बोलते हैं कि गांधी जी की काफ़ी लीडरशिप हमें इस टाइम पीरियड में देखने को मिल रही थी। सबसे पहले उन्होंने बंगाल में पीस एस्टेब्लिश कराई, उसके बाद ये दिल्ली की तरफ शिफ्ट हुए। यहाँ से वो पंजाब के जिन डिस्ट्रिक्ट्स में राइट्स वगैरह चल रहे थे वहाँ पे जाना चाहते थे। दिल्ली में जब ये अपनी मीटिंग्स वगैरह करते थे, अपनी स्पीचेस वगैरह दे रहे होते थे, तो काफ़ी सारे रेफ्यूजीज डिसरप्ट करते थे। कुछ को, कुछ लोगों को ये अच्छा नहीं लगता था कि इनकी स्पीचेस में कुरान की आयतें पढ़ी जाती थी, कुरान की रीडिंग्स की जाती थी। कुछ लोगों का कहना था कि आप सिर्फ मुस्लिम्स को सपोर्ट कर रहे हो, आप हमारे जो हिंदू और सिख जो पाकिस्तान में माइनॉरिटी बन के बैठे हुए हैं उनकी तरफ तो देख ही नहीं रहे हो। तो ऐसे भी स्लोगन्स हमें देखने को मिलते हैं जो कि बोल रहे थे कि आप हिंदू और सिख पे भी ध्यान दो जो कि पाकिस्तान में फंसे हुए हैं, सिर्फ मुस्लिम्स को मत देखो। डीजी तेंदुलकर ने बोला कि गांधी जी उतना ही कंसर्न थे हमारे हिंदू और सिख जो कि वहाँ पाकिस्तान में माइनॉरिटी बन के बैठे हुए हैं, जितना ही गांधी जी कंसर्न थे इंडिया की माइनॉरिटी जो कि मुस्लिम्स वगैरह थे उनकी तरफ। गांधी जी चाहते, चाहते तो यही थे कि वो वहाँ पे भी उनके सकर बन के चले जाएं, यानी कि उनकी तरफ उनको सपोर्ट करने, उनको असिस्ट करने चले जाएं, लेकिन वो जा नहीं पा रहे थे क्योंकि वहाँ पे वो क्या चेहरा लेके जाएंगे जब इंडिया के जो मुस्लिम्स हैं, दिल्ली के जो मुस्लिम्स हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को गांधी रिड्रेस अभी तक नहीं कर पाए। जब इंडियन माइनॉरिटीज़ को हेल्प नहीं कर पाए तो वहाँ पाकिस्तान की माइनॉरिटी पे कैसे चले जाएँ। गांधी जी की लाइफ पे अटैक किया गया, उनको हार्म करने की कोशिश की गई ट्वेंटियथ जनवरी 1948 में, लेकिन गांधी जी इससे डरे नहीं, वो अपने एक्शंस लेते रहे। फिर ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी में अपनी प्रेयर मीटिंग में उन्होंने बताया कि कैसे ट्वेंटी सिक्स जनवरी पे हम लोग इंडिपेंडेंस पहले मनाया करते थे, इस पे उन्होंने बात करी, लेकिन अब फ्रीडम आ चुकी है, लेकिन फर्स्ट फ्यू मंथ्स जो रहे हैं वो डिल्यूजनिंग है। इनको जैसा लग रहा था कि इतने पीसफुली हम कर लेंगे, अच्छे से करेंगे, नॉन वायलेंट तरीके से, वैसा हो नहीं पाया है, बल्कि इंडिया डिवाइड हो गया है और काफ़ी सारे दंगे भड़क रहे हैं। लेकिन गांधी जी का मानना ये था कि द वर्स्ट इज ओवर, अब आगे से जो इंडियंस हैं वो इक्वालिटी पे काम करेंगे, सारे क्लासेस और सारे क्रीड्स के बीच में इक्वालिटी आएगी, हम सब एक दूसरे से अच्छे से रहेंगे, कोई भी मेजॉरिटी माइनॉरिटी को डोमिनेट नहीं करेगा या फिर इन्फीरियर फील नहीं कराएगा, चाहे माइनॉरिटी कितनी भी छोटी हो इन्फ्लुएंस में, कितनी भी कम हो नंबर्स में, उनको हम यहाँ पे इंडिया में डोमिनेट नहीं करेंगे, बल्कि साथ मिलकर अच्छे से रहेंगे। उन्होंने ये भी होप पोर्ट्रे करी और ये भी होप रखी कि भले ही हम ज्योग्राफिकली और पॉलिटिकली इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड हो चुके हैं, लेकिन फिर भी हम एट हार्ट एक दूसरे की तरफ हमेशा फ्रेंडशिप रखेंगे, ब्रदरहुड रखेंगे और एक दूसरे को रिस्पेक्ट करेंगे और आउटसाइड वर्ल्ड की तरफ हम एक बनकर रहेंगे। हालांकि इन रियलिटी ऐसा कुछ हो नहीं पाया।
गांधी जी ने एक लाइफ लॉन्ग बैटल लड़ी फ्री और यूनाइटेड इंडिया के लिए, लेकिन जब कंट्री वॉज डिवाइडेड, गांधी जी इस तरीके से देख रहे थे कि अब भले ही हम दो पार्ट्स बन चुके हैं, लेकिन हम एक दूसरे को रिस्पेक्ट करेंगे, बिफ्रेंड करेंगे, दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे। लेकिन ये गांधी जी का एटीट्यूड था इस चीज़ को देखने के लिए। बाकी जो इंडियंस है बहुत सारे इतने फॉरगिविंग नहीं थे। बहुत सारे लोग अब गांधी जी को एज एनिमी देख रहे थे कि गांधी जी के कारण ये डिवीजन हुआ है, गांधी जी के कारण ये सारे रायट्स वगैरह भड़क रहे हैं। तो ऐसे ही उनकी एक डेली प्रेयर मीटिंग में इवनिंग में thirtieth January Gandhi ji was shot dead by a young man जो कि थे नाथूराम गोडसे, जिन्होंने गांधी जी को मारने के बाद खुद को सरेंडर कर दिया। गांधी जी की जब डेथ हुई तो ऑफकोर्स इतना पॉपुलर अगर लीडर की डेथ होगी उसको शॉट किया जाएगा, तो पूरे इंडिया में ग्रीफ फैल गया। किसी भी आइडियोलॉजी वाले लोग हों वो सब गांधी जी को ट्रिब्यूट्स पे कर रहे थे, सब अपनी श्रद्धांजलि गांधी जी की तरफ दे रहे थे। और सिर्फ हमें इंडिया में नहीं, इंटरनेशनल फिगर्स की तरफ से भी ऐसे ट्रिब्यूट्स देखने को मिलते हैं, चाहे वो जॉर्ज ऑरवेल हो या फिर एल्बर्ट आइंस्टीन। टाइम मैगजीन ने भी, जिन्होंने पहले गांधी जी के अपीयरेंस की बुराई की थी, गांधी जी का मजाक बनाया था, अब गांधी जी के फेवर में वो लोग बात कर रहे हैं। पहले वो गांधी जी के आइडियाज़ को नॉन रेशनल बताते थे, लेकिन अब गांधी जी की मार्टियरडम को अब्राहम लिंकन से कंपेयर कर रहे हैं। इन्होंने लिखा कि पहले एक बाइगेटेड अमेरिकन था, एक एक्सट्रीमिस्ट, एक नैरो माइंडेड अमेरिकन था, जिन्होंने लिंकन को मारा था because Lincoln believed in human beings equal regardless, regardless of their race और कलर। और एक बाइगेटेड हिंदू है जिसने गांधी को मारा है for believing in friendship, for believing that friendship हो सकती है इन अलग-अलग कास्ट के, अलग-अलग ग्रुप के लोगों के बीच में। यानी कि कुछ बुरा हो जाने देना। तो अब टाइम लिख रही है, दुनिया को पता है कि पहले भी यही हुआ था, पहले भी इन लोगों ने लिंकन की डेथ हो जाने दी और कुछ नहीं किया, शांत हो गई, और अब फिर से वही चीज़ हो रही है, गांधी जी की डेथ हो रही है और दुनिया शांत बैठी हुई है। अब आता है हमारा आखिरी टॉपिक, हर चैप्टर के आखिरी टॉपिक की तरह अब हम बात करेंगे गांधी जी के बारे में हमें किन सोर्सेस के थ्रू पता चलता है, इंडिया के नेशनलिस्ट मूवमेंट के बारे में हमें किन सोर्सेस के थ्रू पता चलता है। तो ये अलग-अलग पॉइंट्स मैंने हाईलाइट कर दिए, उनकी हम बात करते हैं। सबसे पहले तो राइटिंग्स और स्पीचेस जो Mahatma Gandhi जी लिख रहे थे, जो इनके कंटेम्प्रेरीज लोग लिख रहे थे, चाहे वो इनके एसोसिएट्स हों, वो लोग जो पॉलिटिकल, पॉलिटिकली गांधी जी के साथ थे, चाहे वो इनके दुश्मन लोग हों, चाहे वो इनके अपोजिंग व्यूज वाले लोग हों, इन सब की राइटिंग्स और स्पीचेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पीरियड को समझने के लिए। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें पता होना चाहिए। सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए जो पब्लिक राइटिंग्स, पब्लिक स्पीचेस होते हैं और जो प्राइवेट लेटर्स वगैरह होते हैं उनमें एक बहुत बड़ा गैप होता है। जितनी स्पीचेस होती हैं ये पब्लिक वॉइस को श-, दिखा रही होती है कि एक इंडिविजुअल पब्लिकली क्या बोलना चाहता है, पब्लिकली क्या ओपिनियंस अपने पोर्ट्रे करना चाहता है। दूसरी तरफ जो प्राइवेट लेटर्स है उसमें हमें उनके प्राइवेट थॉट्स देखने को मिलते हैं। इन लेटर में हमें उन लोगों का anger, pain, dismay, anxiety, hopes, frustrations, जो पर्सनल चीज़ें वो सब भी देखने को मिल जाती हैं। तो ये अंतर होता है पब्लिक और प्राइवेट स्टेटमेंट्स में।
लेकिन यहाँ पे भी ये आपको पता होना चाहिए कि जो प्राइवेट पब्लिक डिस्टिंक्शन की हम बात कर रहे हैं, कई बार ये भी उतना क्लियर नहीं होता, क्योंकि भले ही एक इंसान लेटर लिख रहा है, हो सकता है आप किसी पर्सनल इंडिविजुअल को एक लेटर लिख रहे हो, लेकिन आपके दिमाग में ये चीज़ पहले से है कि ये लेटर कभी भी पब्लिक हो सकता है। तो उस चीज़ को दिमाग में रखते हुए आप अपनी लैंग्वेज चूज़ कर रहे हो, उस चीज़ को दिमाग में रखते हुए आप सोच रहे हो कि क्या आपको लिखना है। तो जो प्राइवेट लेटर्स है, प्राइवेट चीज़ें, उनको भी पब्लिक पर्सपेक्टिव से कई बार लिखा जा रहा होता था। तो कई बार ये भी होता है कि जो प्राइवेट लेटर्स वगैरह हैं उसमें भी लोग अपने पर्सनल ओपिनियंस को पोर्ट्रे नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि फ्यूचर में जो पर्सनल लेटर्स हैं वो भी पब्लिक हो सकते हैं, वो भी पब्लिश किए जा सकते हैं। हमें ये भी देखने को मिलता है कि कई सारे लेटर्स पब्लिश किए जाते भी थे। Mahatma Gandhi जी अपना उनका जो जर्नल था हरिजन नाम का, उसमें उनको जो लेटर्स आते थे वो पब्लिश किया करते थे। नेहरू जी ने भी नेशनलिस्ट मूवमेंट के टाइम पे उनको जो लेटर्स वगैरह लिखे जा रहे होते थे उनको उन्होंने एडिट किया, कलेक्ट किया और a bunch of old letters नाम से पब्लिश किया। तो ये अगर आप लेटर्स पढ़ना चाहते हैं जो नेहरू जी को लेके गए थे, गांधी जी को, तो ये सब आप पढ़ सकते हैं। इनमें आपको प्राइवेट चैट्स देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगेन जैसे कि हमने बात करी, हो सकता है इन लोगों के पहले से दिमाग में हो कि इनको पब्लिश कभी ना कभी किया जाएगा। फिर अगला एक अच्छा सोर्स है ऑटोबायोग्राफीज। ऑटोबायोग्राफीज में हमें काफ़ी डेप्थ में डिटेल्स देखने को मिलती है, कोई इंसान क्या सोचता है, उसके क्या ओपिनियंस है, उन सब के बारे में। लेकिन इनको तो हमें पहले से पता है इनके बारे में कि इनको पढ़ते समय, इनकी फैक्चुअलिटी को एक्सेप्ट करते समय हमें केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि पहली बात तो यह है कि रेट्रोस्पेक्टिव अकाउंट्स हैं, यानी कि लोग अपनी मेमोरीज से इनको लिखते हैं कि ऑथर को क्या-क्या याद था, क्या-क्या वो रिकलेक्ट कर पा रहा था, उस बेसिस पे वो चीज़ें लिखेगा। ऑथर को क्या चीज़ इंपॉर्टेंट लग रही है, क्या चीज़ वो रिकाउंट करना चाहता है, क्या चीज़ वो अपनी लाइफ के बारे में बताना चाहता है, वही चीज़ वो अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिख रहा होगा। तो ऑटोबायोग्राफी जब हम पढ़ते हैं तो इसको हम डायरेक्टली एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते, इनके जितने भी फैक्ट्स वगैरह होते हैं, स्टेटमेंट्स होते हैं, उनको हम अलग सोर्सेज के थ्रू करोबरेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं। क्योंकि ऑटोबायोग्राफीज में ये भी होता है कि एक जो इंसान लिख रहा है, हो सकता है वो किसी चीज़ पे साइलेंट रह जाए क्योंकि वो उसको बताना नहीं चाहता है। हो सकता है वो बोले कि यार मैं इस चीज़ को भूल रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में उसको याद है, वो बस लिखना नहीं चाहता है। अगला एक सोर्स है गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स। कॉलोनियल रूलर्स अपनी कॉलोनी में जो भी एक्टिविटीज़ हो रही होती थी, स्पेशली वो चीज़ें जो उनको लगता था कि ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रही है, उनको काफ़ी क्लोजली वॉच कर रहे होते थे और रिकॉर्ड भी कर रहे होते थे। हमें बहुत सारे लेटर्स और रिपोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं जो पुलिसमैन और बाकी जो ऑफिशियल्स हैं इन लोगों ने लिखे थे। उस टाइम पे तो ये सीक्रेट थे, पर्सनल थे, लेकिन इनको आज की डेट में हम एक्सेस कर सके हैं, आर्काइव्स में ये हमें देखने को मिल जाते हैं। ऐसे ही एक सोर्स की हम बात कर लेते हैं, द फोर्टनाइटली रिपोर्ट्स, जो कि home department twentieth century, early twentieth century में पब्लिश कर रहा था। फोर्टनाइटली यानी कि हर दो हफ्ते में जो रिपोर्ट्स पब्लिश की जा रही होती थी। इन फोर्टनाइटली रिपोर्ट्स में हमें काफ़ी सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती हैं। ये जो डिटेल्स हैं ये लोकेलिटी से जो पुलिस इन्फॉर्मेशन आ रही थी उनको एक्सप्रेस कर रही होती थी, लेकिन एक्चुअल में जो हाई ऑफिशियल्स थे उनके क्या व्यू पॉइंट्स थे वही हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा होता है। इसमें भी ऐसा नहीं है कि सारी फैक्चुअलिटीज लिखी जा रही है, फैक्ट्स वगैरह नहीं लिखे जा रहे हैं, बल्कि हमें ओपिनियंस और पर्सपेक्टिव्स देखने को मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल सेडिशन होने वाला है, कोई रेबेलियन के बारे में बात की जा रही है, तो इसमें हमें देखने को मिलता है कि जो ऑफिशियल्स होते थे वो इस तरीके से इसको बताना चाहते थे कि ये जो फियर्स हैं, ये जो चीज़ें हो रही हैं, ये अनवारंटेड है, बेसलेस है, एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। या फिर कोई रेबेलियन वगैरह हो रहा था तो उसको इतना इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी इन रिकॉर्ड्स में। फोर्टनाइटली रिकॉर्ड्स का ही, रिपोर्ट्स का ही हमारे पास एग्जाम्पल है। अगर हम सॉल्ट मार्च के टाइम की रिपोर्ट्स को देखते हैं तो जो होम डिपार्टमेंट था वो इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहता था कि गांधी जी के जो एक्शंस हैं वो काफ़ी इंथुसियास्टिक सपोर्ट उसको मिल रहा है, काफ़ी मास पॉपुलैरिटी उसको मिल रही है। इन रिपोर्ट्स का कहना था कि जो सॉल्ट मार्च है ये एक एंटिक यानी कि ड्रामेटिक है, थिएट्रिकल है, इसमें कोई एक्चुअल में ऐसा नहीं हो रहा है कि लोगों को बहुत सपोर्ट मिल रहा है, एक्चुअल में सिर्फ ड्रामा कर रहे हैं गांधी जी। ये दिखा रहे थे कि ब्रिटिश से जो जनता है वो उतना गुस्सा नहीं है, गांधी जी फालतू में वो करने की कोशिश कर रहे हैं, जनता तो अपनी शेड्यूल में बिजी हुई है, ब्रिटिश राज में खुश है, लेकिन ये फालतू में ड्रामाबाजी कर रहे हैं। तो एक्चुअल में तो हमने देख ही लिया है कि कितना ज़्यादा मास पॉपुलर अपील थी गांधी जी की, लेकिन यहाँ इन रिपोर्ट्स में उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था। यहाँ पे रिपोर्ट्स अगर आप पढ़ना चाहते हैं अलग अलग जगह की, तो इनको आप रिपोर्ट्स को पॉज करके पढ़ते जाइए, ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं कई बार बोल चुका हूँ। अब आखिरी हमारा एक और सोर्स जो कि है न्यूज़पेपर्स। जब हम न्यूज़पेपर सुनते हैं ना तो हमारे दिमाग में आता है कि हाँ यहाँ पे तो हमें एक न्यूट्रल ओपिनियन मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। चाहे इंग्लिश के न्यूज़पेपर्स हों, चाहे वो हमारे इंडिया के अलग अलग लैंग्वेजेस के न्यूज़पेपर्स हों, इनमें गांधी जी के जितने भी एक्शंस थे, जो मूवमेंट्स वगैरह थे, उनकी सारी एक्टिविटीज़ को कवर किया जा रहा था। ये भी दिखाया जा रहा था कि ऑर्डिनरी सिटीजन इन एक्टिविटीज़ को कैसे देख रहे हैं, ऑर्डिनरी सिटीजन गांधी जी को किस तरीके से देख रहे हैं। लेकिन अगेन न्यूज़पेपर्स भी अनप्रेजुडिस्ड नहीं माना जाना चाहिए, ये न्यूट्रल नहीं होते हैं, इनमें भी हमें बायसनेस देखने को मिल जाती है। जो पब्लिश कर रहा है उसके पॉलिटिकल व्यूज़ क्या हैं, उसके वर्ल्ड व्यू क्या है, वो हमें उनके रिपोर्ट्स में देखने को मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लंदन के किसी न्यूज़पेपर के आर्टिकल को पकड़ेंगे और उसी टॉपिक पे इंडिया के किसी नेशनलिस्ट पेपर को पकड़ेंगे तो उनमें हमें काफ़ी एक बड़ा गैप देखने को मिलेगा। तो इससे हमें क्या चीज़ समझ में आती है कि सारे जो न्यूज़पेपर्स के रिपोर्ट्स वगैरह होते हैं वो भी काफ़ी हद तक बायस्ड होते हैं और एकदम फैक्चुअल नहीं होते हैं। किसी भी रिपोर्ट को अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो हमें यही चीज़ दिमाग में रखना चाहिए कि ज़रूरी नहीं है सारे स्टेटमेंट जो इसमें दिए गए हैं, सारी जो चीज़ें इसमें बोली गई हैं वो सच ही हों। जो इन ग्राउंड रियलिटी थी वो कई बार डिफर कर रही होती थी। हमें जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स वगैरह देखने को मिलते हैं, इससे हमें फियर्स और एंजाइटीज़ पता चलती हैं ऑफिशियल्स की, कॉलोनियल ऑफिशियल्स की, जो इस टाइम पर बहुत ज़्यादा एंजियस हो रहे होते थे, इन मूवमेंट से डर भी रहे होते थे। ये लोग काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन भी कर रहे होते थे कि गांधी को हमें अरेस्ट करना चाहिए या फिर अरेस्ट कर लिया तो उससे क्या अफेक्ट हमें सोसाइटी में देखने को मिलेगा। जो कॉलोनियल स्टेट थी काफ़ी वॉच रख रही होती थी सारी पब्लिक एक्टिविटीज़ पे, सारे प्रोटेस्ट वगैरह पे, और बहुत हद तक खुद के जो रूल था उसके फाउंडेशन पे भी क्वेश्चन कर रही होती थी। इनके फियर्स हमें इन रिपोर्ट्स के थ्रू देखने को मिल जाते हैं। तो यही था इस चैप्टर में पूरा। होपफुली आपको वीडियो एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अब आपको जाके देखना है फंसना पक्का है सीरीज, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक्सप्लेनेशन देख लिया है, क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, आपका चैप्टर में एक मार्क भी बोर्ड में नहीं कट रहा होगा। Bye bye, signing off Dev Guru.